Hello dear student, welcome back to this channel. तो आज हम जो करने वाले हैं, आज हमारी एग्जांपल नंबर थ्री तक हमने सॉल्व करी थी। एग्जांपल नंबर फोर से लेकर पूरी वीडियो के अंदर आपको एग्जांपल नंबर फोर, फाइव, सिक्स और सेवन का यदि सोल्यूशन हम प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो let's start with this is a very good morning and प्यार सी smile on each of your face, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे एग्जाम्पल नंबर फोर से, एक और उसकी स्टेटमेंट देख लेते हैं। हाँ, example number four is very important. ऐसे क्वेश्चन जितने भी रहेंगे एग्जाम के अंदर सभी की प्रैक्टिस कर लेना, these are the important one. इसके अंदर आपको दे रखा है कि find the least positive integer आपने फाइंड करना है which when divided by five six seven gives the remainder three one four respectively. इसके अंदर समझना, वो बात करा कि आप एक ऐसा नंबर हमें ढूंढ कर दिखाओ यदि आप उस नंबर को फाइव से डिवाइड करते हो उसका रिमाइंडर आपका थ्री आना चाहिए। उसी नंबर को, मैं उसी नंबर को बोल, बोल रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है, इसे हमारा जैसे एक्स नंबर है, यहाँ पर उन्होंने लिख भी रखा है कि here we shall find least positive integer so that हम मानकर चलते हैं कि हमारा एक्स एक रिक्वायरमेंट है जिसको यदि आप फाइव से डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर थ्री आएगा, सिक्स से डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर वन आएगा और सेवन से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर फोर आ जाएगा। तो ऐसी तीन इक्वेशन हमने साइमल्टेनियस इक्वेशन यहाँ पर फॉर्म कर लेनी है जिनके अंदर हमारा जो x है एक ही टाइम के ऊपर यदि थ्री को सेटिस्फाई करता है तो that will be our required least positive integer. तो इसको हमने वन टू एंड थ्री मार्क कर लेना, डन, यहाँ तक हो जाएगा। आफ्टर दैट आप देख सकते हो साथ ही में आपका फाइव सिक्स का सिक्स सेवन और फाइव सेवन का जो जीसीडी है सभी का वन आ रहा, तो इसका मीनिंग सिस्टम के पास एक यूनिक सोल्यूशन होगा, कहाँ पर modulo टू इन सभी के प्रोडक्ट के ऊपर। Above system of congruency has a simultaneous solution रहेगा विच इज यूनिक रहता है जब आपके पास जो number M one M two M three आपके पास कैसे आते हैं, जब आपके पास तीन नंबर आई थिंक उसको हम क्या कहते हैं को प्राइम, को प्राइम आते हैं या रिलेटिवली प्राइम नंबर्स आते हैं तो उनका सोल्यूशन वहां पर रहता है किसके ऊपर, modulo उन सभी की प्रोडक्ट के ऊपर M one M two M three के ऊपर। तो लेट्स स्टार्ट दिस वन। तो स्टार्टिंग इक्वेशन नंबर से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम इस इक्वेशन को पिक करेंगे, इसको मैं आपको अलग से करके दिखा देता हूँ, ठीक है। हम यहाँ पर इसको कर लेते हैं। तो सबसे पहली <clears throat> हमारे पास जो इक्वेशन है दैट इज हमने लेट करी है कि x का रिमाइंडर थ्री आ रहा है जब हमारे पास modulo फाइव होता है, ठीक है। तो आप बच्चा पार्टी मेरे साथ करने की कोशिश करेंगे, ओके। तो यहाँ पर इसका मीनिंग क्या रहेगा कि हमारा जो आप या तो खुद से x को डिसाइड कर लो कि x आपके पास या क्या आएगा, या फिर आप ये कह सकते हो कि हमारा फाइव या वो हमारा x माइनस थ्री को डिवाइड करना चाहिए, और यू कैन सी दैट कि x माइनस थ्री हमारे पास फाइव का मल्टीपल होना चाहिए, फाइव टी कह सकते हो, टी आपका बिलोंग्स टू इंटीजर रहेगा। और यू कैन सी दैट कि x हमारा पास कैसा होना चाहिए, फाइव टी प्लस थ्री आएगा और t आपका बिलोंग्स टू इंटीजर है। तो इसका meaning you have the different values of x, यहाँ पर आप t को पुट करते चले जाएं, सारे के सारे नंबर आपके आंसर आ जाएंगे। आपके पास इक्वेशन नंबर टू क्या थी, रिमाइंडर आपके पास वन था जब आप modulo सिक्स के साथ डिवाइड कर रहे थे, और आपके पास इक्वेशन नंबर थ्री थी कि आपका जो x है उसका रिमाइंडर फोर आएगा जब modulo आप सेवन के ऊपर बात कर रहे होंगे, ठीक है। ये तीन चार वैल्यूज आपके पास दे रखी है।
हमने हमारी इक्वेशन नंबर इसको सेटिस्फाई करवा लिया। अब इसी वैल्यू को हम यहाँ पर लेकर चलते हैं कि हमारे पास इक्वेशन नंबर टू जो इंप्लाइज करेगी कि आपका फाइव टी है और प्लस का थ्री है, ये कॉन्ग्रेंट आपका वन आना चाहिए, कहाँ पर modulo सिक्स के ऊपर आना चाहिए। और जो कैन दैट कि आपका जो फाइव टी है ये congruent is equal to one minus three is equal to modulo आपके पास सिक्स आना चाहिए। और जो कैन दैट कि आपका फाइव टी है, वन के अंदर से थ्री माइनस करेंगे तो माइनस का टू टी आपको मिल जाएगा, modulo सिक्स आना चाहिए। और मैं आपको अक्सर कहता हूँ कि जब भी आपके पास नेगेटिव आ जाए तो जो भी नंबर आपके पास दे रखा है modulo वाला उसको आप जस्ट ऐड कर दो इसकी तरफ, ठीक है, because उसका रिमाइंडर तो जीरो होता है। अमन फोन देखना, तो यहाँ पर आपका फाइव टी आ जाएगा और जो कॉन्ग्रेंट आपके पास चलेगा सिक्स के अंदर से टू निकाल दिएगा, फोर आपके पास आ जाएगा modulo सिक्स के ऊपर। तो डियर यहाँ पर आप डिफरेंट वैल्यूज ऑफ फाइव की सोच सकते हैं कि जब आप इसको सिक्स से डिवाइड करेंगे तो आपके पास रिमाइंडर। अब यहाँ पर मैंने कल भी सिखाया था आपको, आपको याद होगा आ, कि आप यहाँ से कैसे आंसर निकाल सकते हो। थोड़ा सा रफ आइडिया कर लेते हैं। तो यहाँ से आपका जो सिक्स है वो डिवाइड करना चाहिए फाइव टी माइनस फोर को डिवाइड करना चाहिए, दैट इज आपका फाइव टी माइनस फोर आपका सिक्स आर इक्वल कुछ होना चाहिए और आपका five t is equal to six r plus four type होना चाहिए और जो आपका टी है वो is equal to six r plus one type over like यहाँ पर आपका uh, नीचे है फाइव आना चाहिए। तो जब आप डियर are को वन पुट करेंगे तो आपके पास टी की वैल्यू टू यहाँ पर सेटिस्फाई कर जाएगी, तो टी की वैल्यू टू आपके पास सेटिस्फाई कर जाती है। हाँ ठीक है, तो जहाँ से आपके पास क्या आता है, यदि आप टी को टू रखते हो तो फाइव टू का टेन और टेन को सिक्स से डिवाइड करते हो रिमाइंडर आपका चार आ जाता है। तो इसका नेक्स्ट आएगा कि आपके पास जो टी है वो कॉन्ग्रेंट टू आपके पास आराम से आपको मिल जाएगा। और ये चीज़ मैंने जहाँ से बता रखी है बच्चों कि आर के अंदर जैसे आप वन रखोगे तो ऊपर आपका सिक्स प्लस फोर टेन बन जाएगा और टेन को जैसे आप फाइव से डिवाइड करेंगे आपके पास टी की वैल्यू टू आ जाएगी, सबसे पहली वैल्यू, ठीक है, बेहतरीन वैल्यू। तो जहाँ से आइडिया हो गया कि टी कॉन्ग्रेंट टू होगा। और ये जब आपका की टी कॉन्ग्रेंट टू होगा तो इसका मीनिंग जो आपका सिक्स है वो डिवाइड कर पाएगा टी माइनस टू को करेगा, दैट इज आपका t minus two is multiple of six होगा, जहाँ पर आप के लिख सकते हो और के आपका बिलोंग्स टू इंटीजर है। और यहाँ से टी की जो वैल्यू आ जाएगी आपके पास सिक्स के प्लस टू आ जाएगी और ये आपका के बिलोंग्स टू इंटीजर है। अब ये जो नंबर आपके पास है ना टी, मतलब जो टू आ रही है जहाँ फिर सिक्स से डिवाइड होगा, या फिर इस पर्टिकुलर इक्वेशन के लिए टी कैसा होना चाहिए, सिक्स के प्लस टाइप होना चाहिए। हम का और आपका जो एक ही मतलब हमारा सिंपल एक गोल है कि हमें x की वैल्यू निकालनी। तो ठीक है, यहाँ पर आपका x जो आ चुका था इसके अंदर आप t की वैल्यू लेकर आओ, पुट करो, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि हमारे पास जो x की वैल्यू आ जाएगी आफ्टर दैट, तो आप नीचे लिख सकते हो। तो देयरफॉर आपका जो x रहेगा वो अभी फाइव रहेगा, सिक्स के प्लस टू आ जाएगा और साथ में आपका थ्री है, जहाँ पर k आपका बिलोंग्स टू इंटीजर है, ठीक है डियर। और यू कैन सी दैट कि यहाँ से आपके पास क्या निकल कर आ जाएगा कि जो आपका x है वो आपका फाइव सिक्स का थर्टी के हो जाएगा और प्लस आपका टेन हो जाएगा, प्लस आपके पास थ्री मिलेंगे। हम बुक की तरफ बिल्कुल नहीं देख रहे हैं, बुक के अंदर कैसा कर रखा होगा बाद में देखेंगे, खुद से करने की कोशिश करनी होती है, ठीक है। के हो जाएगा जहां पर आपका थर्टीन हो जाएगा। तो डियर जे के की वैल्यू आपके पास अभी तक x की आ रही है and it is that value of x which satisfies your equation number one and your equation number two simultaneously, that is एक टाइम के ऊपर कर रही है।
अब इस इक्वेशन को हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर थ्री की तरफ लेकर चलते हैं, इसकी तरफ कि आपका जो यहाँ पर दे रखा है कि इसका रिमाइंडर चार आना चाहिए जब सेवन से डिवाइड कर लेते हैं। तो हम इसको लिखेंगे कि हमारा जो थर्ड इक्वेशन है वो इंप्लाइज करेगा कि x की जगह आप थर्टी के लिखोगे प्लस थर्टीन और इसका रिमाइंडर आपका फोर आना चाहिए जब आप क्या करोगे, डिवाइड करोगे बाई सेवन के साथ। तो सबसे पहले आप इस नंबर को दूसरी तरफ लेकर जाएंगे तो डियर आपके पास थर्टी जो के है that is congruent to four minus thirteen, आपके पास माइनस के नाइन आ जाएंगे और modulo आपका सेवन यहाँ पर आपको दिखेगा। डियर इसको मैं आपके लिए यहाँ पर कर लेता हूँ साथ में, because आप लोग कर रहे हो साथ साथ में उस पॉज करके वीडियो को लिखते चले जाना, ठीक है, ये आपके पास आ जाएगा। अब जो आपका थर्टी की उसको आप लिख सकते हो twenty eight K plus two K. Sir क्यों लिखा, because आप सेवन के मल्टीपल करना, सेवन वन का सेवन, सेवन टू का फोर्टीन, सेवन थ्री का ट्वेंटी वन और सेवन फोर का ट्वेंटी एट होता है। मेरे को पता है कि ट्वेंटी एट बन रहा है तो मैं इसको सेवन से डिवाइड कर लूंगा, ठीक है, ये सेवन के साथ जीरो हो जाएगा। तो जो ऊपर वाला पार्ट बचता है टू के वो हमने एज it यहाँ पर कॉपी करके रख लिया। एंड दूसरी तरफ भी आपके पास माइनस का नाइन है तो यहाँ पर आप सेवन टू का फोर्टीन ऐड कर सकते हो, because fourteen भी सेवन से डिवाइड होता है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हमने आंसर को आ, क्या लेकर आना होता है, पॉजिटिव नंबर में लेकर आना होता है। तो ये यहाँ से जे आपका उड़ जाएगा, जे आपका जहाँ से इधर आपने प्लस माइनस कर लेना है तो ये आपका टू के बचेगा एंड ये कॉन्ग्रेंट फोर्टीन के अंदर से नाइन निकालोगे तो आपका फाइव बचेगा और ये modulo आपके पास सेवन में आंसर देगा जहाँ से ये आपके पास आ जाएगा। अब यहाँ पर आपने एक ऐसी वैल्यू सोचनी है के की कि यदि आप उसको रखते हो तो जो आपका टू से मल्टीप्लाई होने के बाद जब आप सेवन से डिवाइड करते हो आपका रिमाइंडर फाइव आ जाए, तो ऐसा आपने सोचना होता है। तो डियर यदि आप के को वन रखते हो तो फिर आपका आ जाएगा टू माइनस थ्री, तो वो नहीं बात बनेगी। के को टू रखते हो फोर, फोर और फाइव का डिफरेंस नहीं आएगा, थ्री रखते हो सिक्स तो नहीं बनेगी बात, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा, यहाँ पर ज़्यादा सोचेंगे तो मेरे according that is little bit difficult to find the exact answer जो हमें चाहिए। तो इंस्टेड ऑफ डूइंग that तो मैं आपको जो हिंट देता हूँ उसके अकॉर्डिंग आप क्या करो, थोड़ा इसको ऊपर लेकर जाते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम रफ वर्क करेंगे और रफ वर्क के हम ये कहेंगे कि हमारा जो सेवन वो डिवाइड करेगा टू के माइनस फाइव को डिवाइड करेगा और two K minus five is equal to some seven के साथ आप कुछ भी एल लगा सकते हो, ऐसा होना चाहिए। और टू के आपका seven L plus five type होना चाहिए और के इज इक्वल टू आपके पास seven L plus five over two आना चाहिए। तो ऐसा कुछ हो सकता है, ठीक है। तो डियर यदि आप ध्यान से थोड़ा सा भी इसके अंदर देखेंगे तो यहाँ से आपको हिंट मिल जाता है ऊपर, ठीक है, करने से। तो वो हिंट आपको क्या दिखता है कि डियर जब जैसे आप एल को जीरो रखेंगे फिर तो बात नहीं बनेगी, मतलब आपके पास फाइव बाई टू आ जाएगा। लेकिन जैसे आप एल को वन रखेंगे तो न्यूमिनेटर के अंदर आपका सेवन प्लस फाइव आपका ट्वेल्व ओवर टू बन रहा है और ट्वेल्व ओवर टू होता है आपका सिक्स होता है, मतलब के की वैल्यू सिक्स आपके पास एग्जैक्ट आ जाएगी। तो जैसे आप यहाँ पर सिक्स पुट कर लेते हो तो सिक्स टू का ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व को सेवन से डिवाइड करते हो तो फाइव आपके पास बचता है। तो डियर कहने का मीनिंग ये रहता है कि के आपके पास क्या आ जाता है, के कॉन्ग्रेंट टू सिक्स आपके पास modulo सेवन आपको आंसर मिलता है। और डियर जहाँ से आप ये कह पाएंगे कि आपका सेवन डिवाइड करेगा के माइनस सिक्स को करेगा और आपका K minus six is equal to some M seven रहेगा। तो डियर सबसे पहले हमने यहाँ पर आप आर कर सकते हो, यहाँ पर लिख सकते हो कि आर बिलोंग्स टू इंटीजर है, तो आपका के की वैल्यू आ जाएगी सेवन आर प्लस सिक्स आ जाएगी और आर आपका बिलोंग्स टू इंटीजर है।
तो ये दिखाना चाहूँगा, ये जो इक्वेशन आपके पास बच रही है जिसको अभी हमने टिक करा, ये हमारा पहले का x था जिसके अंदर k वाली वैल्यू थी। अभी हम k की वैल्यू इसके अंदर डाल देंगे, जो भी x आएगा that is our final answer होगा, ठीक है। तो डियर आपके पास आ जाएगा, तो देयरफॉर आप लिखोगे कि x is equal to thirty और k को आप यहाँ पर लिख दो सेवन आर प्लस सिक्स लिख देंगे और प्लस का आपका थर्टीन और अभी की आपका r belongs to integer चल रहा है, ओके डन है। तो डियर यहाँ से आपका जो x है वो आ जाएगा सेवन का टू वन जीरो आर आ जाएगा और यहाँ से वन एट जीरो आ जाएगा प्लस आपका थर्टीन आ जाएगा, ठीक है, और r आपका बिलोंग्स टू इंटीजर ही है। तो डियर x आपके पास आ जाएगा टू वन जीरो आर आ जाएगा, जहाँ से आपका आ जाएगा नाइनटीन वन नाइन्टी थ्री आ जाएगा और आर आपका बिलोंग्स टू इंटीजर है, ठीक है जी, आ गया आपके पास। तो डियर इतना आपके पास आ जाता है और यू कैन से दैट कि यहाँ से आपके पास जो x minus one nine three है वो इज इक्वल टू आपका टू वन जीरो आर आ जाएगा और डियर यहाँ से आपके पास टू वन जीरो आपका जो डिवाइड कर रहा है x minus nine one nine three को, बिकॉज टू वन जीरो आपका राइट हैंड साइड के अंदर आ रहा है तो two one zero right hand side को डिवाइड करता है और हमारी लेफ्ट हैंड साइड राइट के इक्वल है तो हमारा टू वन जीरो हमारी लेफ्ट को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। तो इसका मीनिंग यहाँ से ये हो जाएगा and then we can direct apply the definition of congruency. तो यहाँ से आपका x जो होगा वो कॉन्ग्रुएंट वन नाइन थ्री हो जाएगा और modulo आपके पास टू वन जीरो पर आ जाएगा एंड ये आपका आंसर होना चाहिए। देखो सारे के सारे स्टेप हमने यहाँ पर कर रखे हैं। अब बुक के अंदर हम जाएंगे, we try to match this question with our main answer की हमारा फाइनल आंसर हमें क्या मिलता है उसके ऊपर। तो यदि ऐसा आंसर हमारा हो जाएगा तो बात बन जाएगी हमारे पास, ठीक है। तो it is our last answer, तो हम ये कहना चाहेंगे तो therefore x equal to one ninety three is the least, उसने लीस्ट वैल्यू पूछी है, ठीक है। तो डियर जब वो लीस्ट वैल्यू पूछेगा तो हम जस्ट बोलेंगे, बिकॉज यहाँ पर ना वन नाइन्टी थ्री की कॉन्ग्रुएंस क्लास आ जाएगी, तो वन नाइन्टी थ्री से आप स्टार्ट करोगे। तो देयरफॉर हम ये कहना चाहेंगे अकॉर्डिंग टू मी कि हमारा जो लीस्ट पॉजिटिव वैल्यू है वो हमारे पास क्या होगी, least positive value is one ninety three, तो काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन क्या आता है कि जो हमारा 193 है, ये एक ऐसा नंबर है जिसको यदि आप 5 से डिवाइड करते हो तो आपके पास रिमाइंडर 3 आ जाएगा, यदि आप इसको 6 से डिवाइड करते हो रिमाइंडर 1 आ जाएगा, यदि आप 7 से डिवाइड करते हो रिमाइंडर आपके पास 5 आ जाएगा। तो it is that kind of the question, ठीक है। एक बार बुक के अंदर चलते हैं। आप जिन बच्चों ने अभी इसको देख रहा तो एक बार इसको आप फिर से कॉपी करके हर एक स्टेप को साथ साथ में वीडियो को पॉज करते लिखते चले जाना, आपका जी हो जाएगा फाइनली, ठीक है। तो I want to show you कि कैसा इन्होंने कर रखा है। देखो इन्होंने आपके सामने कर रखा होगा, आ, तो मेरे को ये मत पूछना कि सर ऐसे कैसे करा वैसे कैसे करा, मतलब बुक के अंदर हमने खुद से करा तो आप वैसे जा सकते हो। एग्जाम के अंदर हमारे सामने बुक नहीं रहेगी, ठीक है। तो देखो राजा इनका भी कुछ ऐसे ही आ रहा है थर्टी माइनस के, उसके बाद इसने direct k is equal to six लिख दिया, लेकिन के इज इक्वल टू सिक्स आप कहाँ से लेकर आओगे कि सर ऐसा कोई शॉर्टकट नहीं है कि सर ऐसा कोई मेथड नहीं है कि हमें पता चल जाए, तो मैं उसी मेथड के साथ आपको करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो फाइनल इनका भी एक्स इक्वल टू देखो one ninety three two one zero L आया था, ठीक है। और इन्होंने भी लिख रखा कि हमारा जो लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर है जो सभी को सेटिस्फाई करता है वो क्या है, वन नाइन्टी थ्री है। तो डन। तो फाइनली एक स्माइल के साथ हम यहाँ पर एंड कर सकते हैं इस एग्जाम्पल के साथ कि हमने पहले एग्जाम्पल को बहुत ही बेहतरीन ढंग से कर रखा, ये हो जाएगा।
अब जो एग्जाम्पल नंबर डियर 5 हमारे पास आएगी उसके अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा, एग्जाम्पल नंबर 5 के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि प्रूव दैट द कॉन्ग्रुएंसीज, आप प्रूव करो कॉन्ग्रुएंसीज आपके पास x congruent a modulo m है आपके पास, x कॉन्ग्रुएंट b modulo आपके पास n है। तो मतलब x आपका एक नंबर है, यदि आप m से डिवाइड करते हो रिमाइंडर a आना चाहिए और n से डिवाइड करते हो रिमाइंडर b आना चाहिए। तो वो बोल रहा है कि ऐसी एक x आपको कब मिलेगी कि this kind of equation, this kind of congruencies have a simultaneous solution. Simultaneous mean एक ही टाइम के ऊपर दोनों को सेटिस्फाई करता होगा, इफ एंड ओनली इफ, जब आपके पास GCD of m comma n divide करेगा a माइनस बी को, ठीक है, और यू कैन सी दैट कि आपका a congruent b modulo GCD of m n होना चाहिए। तो एक बात यह है, यहाँ पर इफ एंड ओनली आपने दोनों तरफ से करना है, ठीक है। इफ सोल्यूशन एग्जिस्ट करता है तो prove that it is unique modulo LCM of m comma n, वो चीज़ भी करनी है, लेकिन आई थिंक इसके अंदर इन्होंने ना क्वेश्चन के ऊपर ही कर रखा है, दूसरे वाला पार्ट नहीं कर रखा है, ठीक है, तो हम भी वैसा ही कर सकते हैं। अब सबसे पहला जब पार्ट करना है तो हम यहाँ पर देखो राजी, स्टार्टिंग से मैं आपको बुक से ही करवाऊंगा। सबसे पहले आपकी जो, अ, बुक के अकॉर्डिंग कि हमने जो चीज़ फाइंड आउट करनी होती है, लाइक इन्होंने जीसीडी ऑफ एम एन की बात कर रखी है, तो हम यहाँ पर जीसीडी ऑफ एम एन को, अ, मानकर चलते हैं कि हमारे पास क्या है, सिंपली डी है, तो आप डी मानकर उसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो simply let it is a D, okay. तो लेट करा कि हमारे पास जीसीडी क्या एम कॉमा एन का डी है। तो फर्स्टली आप सपोज कर लो कि इसके पास सोल्यूशन है, तो फर्स्टली वी सपोज दैट कि x congruent a modulo m, x congruent b modulo n have a simultaneous solution. तो सबसे पहले हम ये मानकर चलते हैं कि इन दोनों के पास क्या है, एक सोल्यूशन है, और उस सोल्यूशन का नाम हमने दे दिया x equal to x one, हमने नाम दे दिया। अब डियर जब आपका x equal to x one solution आया तो इसका मीनिंग जब आप एक्स वन का रिमाइंडर ए आएगा जब आप यहाँ पर modulo m कर रहे होंगे, और इसी एक्स वन का रिमाइंडर आपके पास बी आएगा जब आप इसको modulo n के ऊपर बात कर रहे हो। तो इसका मीनिंग डियर आपका जो m है वो डिवाइड करेगा एक्स वन माइनस ए को डिवाइड करेगा, इसका मीनिंग आपका n भी डिवाइड करेगा एक्स वन माइनस बी को डिवाइड करेगा, ये आपके पास हो जाएगा। डियर जब जो आपने जीसीडी ले रखा है, डी क्या होता है, GCD of m comma n है, जीसीडी होता है greatest common divisor of both number. तो इसका मीनिंग आपका डी है वो एम को भी डिवाइड करेगा और आपका डी है वो एन को भी डिवाइड करेगा। डियर यदि डी एम को करता और एम आपका एक्स वन माइनस ए को करता तो इसका मीनिंग हमारा डी भी डिवाइड करेगा एक्स वन माइनस ए को, कॉमा हमारा डी डिवाइड करेगा एक्स वन माइनस बी को। डियर यदि हमारा डी इन दो नंबर्स को डिवाइड करता है तो इन दोनों की सब्ट्रैक्शन को भी करेगा, इन दोनों की सब्ट्रैक्शन को, लाइक आप यहाँ पर एक्स वन माइनस बी रख सकते हो और माइनस आपका एक्स वन माइनस ए को भी करेगा। आपको पता है कि आपका कोई भी एक नंबर आपके पास दे रखा है, हम सभी को पता है, आपको पता है, मेरे को पता है, आपके नेबर वालों को पता है, आपकी, आ, सभी को पता है, सारी दुनिया को पता है कि जब आपका कोई, जब भी एक नंबर होता है वो किसी दो नंबर्स को डिवाइड करता है तो उन दो नंबर की लीनियर कॉम्बिनेशन को भी डिवाइड करता है। लीनियर कॉम्बिनेशन मीन आप उन दो नंबरों से किसी को मल्टीप्लाई कर लीजिए, फिर ऐड करो, फिर सब्ट्रैक्ट करो, जो भी आंसर आएगा उसको भी ये डी आपका डिवाइड करेगा। दैट्स ऑल, और कुछ नहीं कहना, इतना ही होगा हमारे लिए, ठीक है।
ये आपके पास हो जाएगा। अब जैसे आप इस ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे तो आपका यहाँ पर x1 आ जाएगा माइनस का v माइनस का x1 और प्लस आपका, अरे वाह जी x1 से x1 को उड़ा सकते हो, d आपके पास यहाँ से निकल कर आएगा कि d आपका डिवाइड करा a माइनस बी को, d हमारे पास, और इसका मीनिंग आप ये भी लिख सकते हो कि यार आपका a congruent b modulo d आ जाएगा। तो फर्स्ट पार्ट आपका यहाँ से प्रूव हो जाता है कि जब हमारे पास गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन के पास सोल्यूशन है, d क्या हमारे पास जीसीडी है, किसका m कॉमा n का। तो फर्स्ट पार्ट देखो आपने क्या शो करना था डियर, फर्स्ट पार्ट के ऊपर मैं ऊपर आ जाऊँ वापस इक्वेशन के अंदर, मैं आपको एक बार फिर से हाईलाइट करके दिखा देता हूँ कि फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने ये शो करना था कि if these two congruencies have a solution, यदि इनके पास सोल्यूशन होगा तो if and only if GCD of m comma n divide करेगा ए माइनस बी। और डियर हमने यहाँ पर क्या शो करा कि हमारा डी है वो ए माइनस बी को डिवाइड करता है और डी हमारा क्या था GCD of m comma n था। उसने बोला और यदि डिवाइड करता तो you can also write the given answer in the congruency form, that is a congruent b modulo आपका GCD of m comma n होगा। तो हमने भी यहाँ पर ये शो कर रखा है कि ए कॉन्ग्रुएंट बी हमारा modulo GCD m comma n के अंदर आपको मिल जाएगा आराम से। तो ये आपके पास यहाँ तक हो जाएगा, डन। तो फर्स्ट पार्ट इन्होंने कर रखा है, सारे स्टेप सेम है, डिटो कॉपी है, तो कोई घबराने की जरूरत नहीं। आप बुक से करना चाहते हो तो यहाँ पर वीडियोस को पॉज कर सकते हो, इनको आप नोट कर सकते हो आराम से, ठीक है। तो यदि हम इसका कन्वर्स पार्ट कर लेते तो कन्वर्स पार्ट आपके सामने है। तो कन्वर्स पार्ट के लिए हम मानकर चलते हैं कि हमारा A congruent B modulo GCD of m comma n है, और हमने ये शो करना है कि हमारे पास जो given equations x equal to congruent A है modulo m and x congruent to b modulo n, वो दो इक्वेशन के पास अपना कोई ना कोई सोल्यूशन वहां पर है, हमने ये शो करना है। तो डियर इस पार्ट के अंदर ध्यान से देखना कि हमने जो मानना रखा, मान रखा है वो ऊपर लिख लिया, और जो हमने प्रूव करना है वो यहाँ पर लिख रखा है कि टू शो दैट कि x congruent a modulo m and x congruent b modulo m, इन दोनों के पास क्या है, एक अपना साइमल्टेनियस सोल्यूशन है। अब सोल्यूशन जब आप मानने चलेंगे तो आपके पास क्या है, सबसे पहले वाला जो फैक्टर आप लिखोगे कि x congruent a modulo m, तो इसका मीनिंग हमारा m होगा वो डिवाइड करेगा x माइनस ए को। यदि हमारा m डिवाइड करा डियर x माइनस ए को, यदि हमारा m डिवाइड करा, जो मैं यहाँ पर लिखना पसंद करूंगा कि x हमारा डिवाइड करेगा, सॉरी m डिवाइड करेगा x माइनस ए को, तो इसका मीनिंग x माइनस ए हमारे पास मल्टीपल ऑफ m होगा, that is t belongs to integer. और यहाँ से आपका जो x आ जाएगा डियर वो आ जाएगा आपके पास a प्लस एम टी आ जाएगा कि आपका t बिलोंग्स टू इंटीजर है। अब ये वाला जो हमारा x की वैल्यू वो दूसरी को भी सेटिस्फाई करनी चाहिए, तो दूसरी को सेटिस्फाई करनी चाहिए, तो जैसे कि हमारा यहाँ पर है तो इस वैल्यू को यहाँ पर पुट कर लेते हैं कि हमारे पास a प्लस जो हमारा एम टी है वो आपका कॉन्ग्रेंट होना चाहिए b modulo n के ऊपर होना चाहिए, और जो कैन से दैट कि आपका जो m कॉमा टी है वो कॉन्ग्रेंट आपका b माइनस ए आ जाना चाहिए modulo m n। डियर अब इसके पास यहाँ पर modulo n है, ठीक है, अब इस वाली इक्वेशन के पास सोल्यूशन कब होगा, आप यहाँ से ध्यान से देखना आपको याद होगा बचपन के दिन जब मैं आपको करवाता था कि आपका ए कॉन्ग्रुएंट बी जो हमारे पास है modulo एम, इसके पास कब सोल्यूशन होता है, जब आपके पास ए कॉमा एम का जीसीडी जो भी आपके पास आता है वो इस बी को डिवाइड करे। तो यहाँ पर भी इन्होंने ये वाली कंडीशन लगा रखी है कि अब ये आपका जो नंबर है ना, सॉरी यहाँ पर आपका ना एक्स होता है ए एक्स कॉन्ग्रुएंट बी, तो यहाँ पर जो इक्वेशन एग्जैक्ट आपके पास सोल्यूशन तभी आप डिफाइन करोगे जब आप कोई अननोन लेंगे। तो हमारे पास होता है कि हमारा A x congruent B modulo जो हमारे पास एम होता है, A x congruent B modulo M, इसके पास सोल्यूशन तभी होता है जब आपका ए एंड एम का जीसीडी बी को डिवाइड करता है। तो अपन के केस में भी हमने टी को निकालना है, तो यहाँ पर हमारा एम है और यहाँ पर हमारा एन है। तो इसका मीनिंग क्या होगा, यहाँ पर ये देखो लिख रखी लाइन कि M T congruent B minus A modulo M है, और यहाँ पर ये जो आपका है इफ, यहाँ पर इफ लग गया ना कि मतलब इसके पास सोल्यूशन कब होगा, यदि ये वाली चीज़ पॉसिबल होगी, और ये चीज़ कब पॉसिबल होगी जब हमारा जो टी का वेरिएबल है यहाँ पर एम और यहाँ पर मॉड्यूलर के अंदर इन दोनों का जो भी जीसीडी आएगा वो हमारे इस number constant B minus A को डिवाइड करेगा। और बी माइनस ए को डिवाइड करने का मीनिंग क्या रहता है कि इफ यहाँ पर बी माइनस ए है या फिर ए माइनस बी, दोनों का सेम ही चक्कर होता है। आप बी कॉन्ग्रुएंट ए आएगा लेकिन लिख रखा है ए कॉन्ग्रुएंट बी, तो दोनों का मीनिंग सेम रहता है। तो यहाँ पर इफ वर्ड यूज कर रखा है कि इफ हमारा ए कॉन्ग्रुएंट बी modulo जो हमारे पास GCD of M comma N होगा तो विच इज ट्रू। उसने बोला कि मतलब इसका सोल्यूशन तब होगा यदि ये वाली चीज़ होल्ड करेगी, और ये चीज़ तो हमने सपोज कर रखी है। देखो इस केस के अंदर इसी को तो हमने सपोज कर रखा है कि it is given to us कि ये चीज़ भाई है, यदि ये है तो नीचे वाली सारे की सारी चीज़ें होंगी वहां पर, तो hence we can say that कि इसका जो पूरे का पूरा समाधान हो जाता है। तो खत्म कर लेते हैं इस चीज़ को, इसके अंदर जो एग्जाम्पल फिनिश हो जाती है। तो ये भी एक बड़ी एग्जाम्पल थी जिसके अंदर आपको दो चीज़ों के ऊपर उन्होंने बात कर रखी है कि आपके पास है ना, तो यहाँ पर एलसीएम वाला पार्ट है ना, ये वाला पार्ट नहीं प्रूफ देखा कि it is unique modulo M, वो वाला पार्ट अलग से किसी स्टेटमेंट का, लेकिन उसका प्रूफ नहीं यहाँ पर है आपके पास। कहने की बात ये है, कहने के तो हम ये कह सकते हैं, ठीक है, कि रिश्ते में तो हम <laughs> ये नहीं बोलते, डायलॉग कोई और लेकर आते हैं, ठीक है। आ, यहाँ पर देखो आ, इसके अंदर सिंपल था कि एक्स के एक्स कॉन्ग्रुएंट ए दे रखा था, एक्स कॉन्ग्रुएंट बी दे रखा था, modulo एम और एन के अंदर जो दो अलग अलग सिचुएशन थी, तब उसने बोला कि इनके पास एक साइमल्टेनियस सोल्यूशन तब होगा जब आपके पास जीसीडी ऑफ एम और एन का डिवाइड करेगा ए माइनस बी को। तो ये कुछ चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि लाइक इन फ्यूचर आप जा सकते हो किसी भी नंबर के साथ, तो आपको उसका रिमाइंडर दे रखा है, तो कहाँ इन इसके आगे जाके यदि आपके पास कुछ भी आप सोचते हो प्रैक्टिकल जहाँ सिचुएशन, तो उनके लिए ये हेल्पफुल रहती है, ठीक है चीज़ें। तो ये हमारा यहाँ तक हो जाएगा। नेक्स्ट हम क्या कर लेते हैं, हमारे पास आर्टिकल नंबर एग्जाम्पल नंबर हम सिक्स की तरफ चल लेते हैं। आज सिक्स भी इन्होंने क्या दे रखा है, कैसे कर रखा है मेरे को नहीं पता, लेकिन हम खुद से करने की कोशिश करेंगे। वो बोल रहे हैं कि आप solve the simultaneous linear equation आपको एग्जाम में आ जाती है कि एक आपका eight x congruent four modulo fourteen है और एक आपके पास five x congruent three modulo eleven दे रखा है। उन्होंने ये चीज़ यहाँ पर शो कर रखी है। वो बोला कि solve the system of linear equation, तो डियर आप कैसे सॉल्व करोगे, ठीक है, how can you solve this one, तो उसी के ऊपर चलते हैं। तो आप पहले वाली इक्वेशन उठा लो, फिर दूसरे वाले को उठा लो, दोनों का एक कॉमन सोल्यूशन आपने निकालना है। तो मैं यदि आपकी जगह मेरे को ये एग्जाम में दिख जाती है और मेरे को कोई ज़्यादा याद ना होता कि इसके ऊपर कौन सा मेथड लगाना है, कौन सी एग्जाम्पल लगानी है, यदि ऐसा कुछ मेरे सामने होता तो how can start और how can try to solve this one during the examination, ठीक है। तो डियर मेरे पास जो इक्वेशन मेरे को ये पता है कि ए एक्स कॉन्ग्रेंट 4 दे रखा है और modulo मेरे को 14 दे रखा है, ये मेरा नंबर 1 है, एंड मेरे को दे रखा है फाइव एक्स है और ये कॉन्ग्रेंट 3 है और modulo हमारे पास दे रखा है, अ, 11। ये मेरे पास दो इक्वेशंस है यहाँ पर, ठीक है। These are the two equations we have, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता कि यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। पहले वाली इक्वेशन से मैं स्टार्ट कर लेता कि यहाँ पर मेरे पास क्या, और वाह ये 4 है ना, तो आप यहाँ से वैसे तो 2 से डिवाइड भी कर सकते हो, अ, पूरी इक्वेशन को। अ, यहाँ, यहाँ से मैं डिवाइड कर सकता हूँ, लेकिन यदि नहीं करना चाहता तो मैं ऐसे भी कर सकता हूँ कि हमारे पास जो एट एक्स है कॉन्ग्रेंट 4 दे रखा है और modulo मेरे पास 14 है। इसका सोल्यूशन मैं कैसे निकाल सकता हूँ कि मेरे पास जो 14 है वो डिवाइड करेगा एट एक्स माइनस फोर को, और मेरा जो एट एक्स माइनस फोर है वो मेरा मल्टीपल 14 होना चाहिए, that is 14 into R. Eight x जो हमारे पास है वो हमारे पास फोर्टीन आर प्लस फोर होने चाहिए और एक्स हमारे पास fourteen are plus four over eight, मतलब यहाँ से यदि आप 2 कॉमन निकालते हो तो आपका seven are plus two over four आना चाहिए। तो यदि यहाँ पर आप डियर देखो, अब ये आपका एक, अ, यहाँ पर इवन रखेंगे तो इवन आना चाहिए ना, आर को 1 रखेंगे तो आपका सेवन प्लस टू नाइन बनेगा, आर को 2 रखेंगे तो आपके पास ऊपर 14 प्लस नीचे, हाँ ये हो सकता है आर को 2 रखने पर। जैसे आप आर को 2 रखते हो तो आपका 14 बन जाएगा, जैसे यहाँ पर 14 प्लस 2 आपका 16 आ जाएगा, नीचे 4 आ 4 के साथ 4 कट कर गया, मतलब x की वैल्यू 4 आपके पास आ जाएगी। तो यहाँ पर यदि आप x को, ये मतलब x आपका जी आ जाएगा है ना, पहले वाली लाइन आपने लिख दिया, ठीक है ना, पहले वाली लाइन आपने लिख दिया, ठीक है, कि eight x congruent four modulo fourteen है, लेकिन x कौन सी आपके पास आ जाएगी, दिमाग के ऊपर उंगल मारो और सोचते चले जाओ। Instead of thinking too much आप उसको प्रैक्टिकली एनालिटिकली करने की कोशिश करें, और मैं वही चीज़ आपको यहाँ पर सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। कि आप यहाँ पर क्या कर सकते हो कि आपने, अ, यहाँ पर मैंने ये बोला कि x congruent आपने 4 रख दिया, ठीक है, और ये modulo आपका 14 पर ही चलेगा, तो ये आपके यहाँ से आंसर आ जाएगा। आप 4 रखो तो आपका 32 बन रहा है, और 32 को आप डिवाइड करोगे 14 के साथ तो 14 टू का 20, तो आपका 4 मीटर बच जाएगा, आराम से बचेगा, तो ये आपके पास आ जाएगा। तो इसका मीनिंग हमारे पास क्या आएगा, जो हमारा जो 14 है वो डिवाइड करेगा x minus four को, that is आपका x minus फोर मल्टीपल होगा फोर टी, यहाँ पर फोर्टीन टी, तो t आपका इंटीजर होगा, और यहाँ से x आपके पास आ जाएगा फोर्टीन टी और प्लस फोर आ जाएगा, और t आपका बिलोंग्स टू इंटीजर है, तो ये वाली x की वैल्यू आपके पास आ जाएगी जो फर्स्ट वाली इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी। कहने का मीनिंग ये है कि आप t को 0 रखो, 1 रखो, 2 रखो, 3 रखो, 4 रखो, इन्फिनिटी तक कुछ भी ले लो, एवरी टाइम जो भी x आएगा वो आपकी इक्वेशन नंबर 1 को सेटिस्फाई करेगी। लेकिन हमारा काम है कि साइमल्टेनियस इक्वेशन लेकर आना। तो आप क्या करोगे, इस वाले x को आप यहाँ पर पुट कर दो, तो that is आपका जो इक्वेशन नंबर 2 रहेगा, that import ये हमारा जो इक्वेशन नंबर 2 है that implies.
5 के साथ आप रखोगे तो 14 टी मिलेगा, प्लस आपको 4 मिल जाएगी और कॉन्ग्रेंट टी के अंदर आपके पास 3 आ जाएगा और modulo आपको यहाँ पर 11 देखने को मिलेगा, ठीक है। ये आपके पास हो गया डियर। यहाँ पर आप आ, इसको मल्टीप्लाई करते हो तो आपका 70 आ जाएगा, फाइव, फोर्टीन इंटू फाइव, हाँ, fourteen into five seventeen T plus यहाँ पर 20 आ जाएगा और ये कॉन्ग्रेंट 3 आपके पास modulo 11 ही रहेगा। फिर आपको पता ही है कि आप कैसे कर सकते हो यार, इसको ना 66 लिख सकते हो, 11 का मल्टीपल कुछ भी जो आपको आते हैं 11 के मल्टीपल करो, 11 का टू ट्वेंटी टू, फिर थर्टी थ्री, फिर फोर्टी फोर, फिर फिफ्टी फाइव, फिर सिक्सटी सिक्स, फिर सेवेंटी सेवन, तो सिक्सटी सेवन माइंड में आ गया। तो इसका मैंने टी को स्प्लिट कर दिया, सिक्सटी सिक्स टी में कर दिया और प्लस मैंने फोर्टी में कर दिया, और ये जो ट्वेंटी है इसको मैंने दूसरी तरफ सेंड कर दिया, थ्री माइनस ट्वेंटी कर दिया और यहाँ पर modulo हमारे पास इलेवन है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपके पास सिक्सटी सिक्स जब आप लिख रहे हो टी और हमें पता है कि इलेवन का मल्टीपल नंबर है, तो यार इसका रिमाइंडर तो जीरो आ जाएगा आराम से। तो इसको आप जीरो टी मतलब इसको तो फिनिश ही कर देना, गेम से बाहर हो जाएगा। तो आपके पास खाली फोर्टी बचेगा और कॉन्ग्रेंसी के अंदर आपका जहाँ से माइनस के सेवनटीन आ जाएंगे और modulo आपका ट्वेल्व इलेवन आ जाएगा। अब जब भी नेगेटिव रिमाइंडर आता है तो आप उसको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर सकते हो, इलेवन का कोई भी मल्टीपल हो उसके अंदर ऐड कर दो, ठीक है, थोड़ा बड़े वाला। तो माइनस सेवनटीन है और इलेवन का मल्टीपल मेरे पास ट्वेंटी टू रहता है और modulo मैं यहाँ पर इलेवन लगा देता हूँ और ये मेरे पास फाइव टी आ जाएगा और congruence हमारे पास फाइव आ जाएंगे और modulo हमारे पास इलेवन आ जाएंगे। जहाँ पर टी की कौन सी एग्जैक्ट वैल्यू रहेगी जो इसको सेटिस्फाई करेगी, ठीक है। तो वो कैसे निकालना है कि हमारा जहाँ पर इलेवन डिवाइड करना चाहिए, ये आपका रफ वर्क है, ठीक है, और इसलिए मैं यहाँ पर पेन चेंज कर लेता हूँ, आपको यहाँ पर ये ले लेते हैं। यहाँ से हमारे पास ये आना चाहिए कि हमारा इलेवन डिवाइड करना चाहिए फोर टी माइनस फाइव को, that is हमारा four t minus five multiple eleven होना चाहिए। जहाँ पर कुछ भी आप रख लो, टी रख लो, जहाँ इसको आर रख लो या के रख लो, कुछ भी रख लो, मतलब मैं एक डेमो देना चाहता हूँ। तो फोर टी आपके पास आना चाहिए, इलेवन के प्लस फाइव आना चाहिए और टी की वैल्यू आपके पास इलेवन के प्लस फाइव ओवर आपका फोर आना चाहिए। अरे वाह, यहाँ पर के को डायरेक्ट वन रखोगे ना तो ऊपर आपका सिक्सटीन बन जाएगा, नीचे फोर है कटिंग करके फोर, तो मतलब टी की वैल्यू फोर सेटिस्फाई करी है। तो टी की वैल्यू फोर सेटिस्फाई करेगी, हाँ करेगी आराम से। तो आप यहाँ पर t is equal to congruent four कर देना modulo इलेवन के ऊपर। रीजन बिहाइंड that, यहाँ पर फोर रखोगे तो ये सोलह आ जाएगा, सोलह के अंदर से पाँच निकालोगे तो ग्यारह बच जाता है, तो ये आपके पास आराम से होगा टी कॉन्ग्रेंट फोर आएगा। अब टी फोर आएगा तो टी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी इंस्टेड इन टर्म्स ऑफ इलेवन, तो इसका मीनिंग हमारा जो इलेवन है वो डिवाइड करना करेगा टी माइनस फोर को, और टी माइनस फोर आपके पास मल्टीपल रहेगा किसका, इलेवन का, इलेवन आर रख लो, आर बिलोंग्स टू इंटीजर कर दो और टी आपके पास आ जाएगा इलेवन आर प्लस फोर आ जाएगा और आर बिलोंग्स टू इंटीजर है। आपको पता है जो भी आपके पास टी आ जाता है एक्चुअल के अंदर आपने एक्स की वैल्यू निकालनी होती है, तो और एक्स आपके पास अभी के लिए कहाँ पर है, मार्केट के अंदर आपका जी एक्स चल रहा है, तो यहाँ पर आप एक्स को पुट करने वाले हो जो भी अभी टी की वैल्यू आई है, ठीक है। तो देयरफॉर एग्जाम्पल लिख लेते हैं। तो उसकी वैल्यू तो देयरफॉर जो हमारा x equal to fourteen t था और प्लस आपके पास फोर था, यहाँ पर अभी t की जो वैल्यूज हमने लेकर आए हैं न्यू वाली वैल्यू वो हम यहाँ पर रखेंगे। तो विच इम्प्लाइज आपका जो x रहेगा वो इज इक्वल टू फोर्टीन है, t की वैल्यू इलेवन आर है, प्लस आपके पास फोर है और प्लस आप यहाँ पर फोर लिखोगे। और ये यहाँ से आपके पास जो x की वैल्यू आ जाएगी वो आपके पास आ जाएगी फोर्टीन को इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका वन फोर्टी आ जाता है, वन फिफ्टी फोर आ जाएगा ना, आ, हाँ one fifty four eleven R, और यहाँ पर आपका सिक्स आ जाएगा, फिफ्टी सिक्स प्लस फोर आ जाएगा, तो x आपके पास आ जाएगा one fifty four R plus आपके पास सिक्सटी आ जाएगा। और जो कैन दैट कि x minus sixty is equal to आपके पास one fifty four into R आ जाएगा। और ये जहाँ से आपका जो वन फिफ्टी फोर है ना वो राइट को डिवाइड करेगा तो लेफ्ट को भी डिवाइड करेगा, तो वन फिफ्टी फोर डिवाइड करेगा x माइनस सिक्सटी को डिवाइड करेगा आराम से। तो इसका मीनिंग आपके पास क्या आ जाएगा, which imply you can say कि x हमारा कॉन्ग्रेंट सिक्सटी आ जाएगा modulo वन फिफ्टी फोर के ऊपर। तो इसका मीनिंग जो आपका आंसर रहेगा इस पूरे क्वेश्चन के अंदर कि हमें एक ऐसी x की वैल्यू चाहिए, लिस्ट वैल्यू जो आपकी एक ही टाइम के ऊपर दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। दैट इज एक टाइम के ऊपर आपका modulo फोर्टीन आना चाहिए, एक टाइम के ऊपर आपका modulo इलेवन की हम बात करें तो उन दोनों के लिए जो भी आपको सोल्यूशन चाहिए तो according to your teacher, that is according to me, according to us, तो हमारी x की वैल्यू साठ होनी चाहिए modulo वन फिफ्टी फोर के ऊपर। हमें कोई डाउट है, किसी बच्चे को कोई भी इसके अंदर डाउट रहेगा तो प्लीज़ वो एक बार बुक के अंदर जाकर इसको चेक कर सकते हैं साथ में, ठीक है, कि कैसे स्टेप हमने यहाँ पर लगा रखे हैं कि सर आपका रॉन्ग है या राइट है, तो कैसे पता चलेगा, एक बार बुक से मैच कर लेते हैं। एग्जाम्पल नंबर हमने क्या से स्टार्ट करी थी, हमने सिक्स एग्जाम्पल स्टार्ट कर रखी थी। देखो इसके अंदर बहुत सारे स्टेप है, लेकिन ये कैसे लिखते हैं वो चीज़ें हम यहाँ पर मैटर नहीं करती, मैं आपको सोल्यूशन निकालने की कोशिश करवा रहा हूँ। तो इनका भी घुम घुमा कर एक्स कॉन्ग्रुएंट सिक्स आ चुका, सिक्सटी आ चुका, साठ, और हमारा भी सेम टू सेम आंसर आ गया। लेकिन हमने हर एक चीज़ को सिंगल बाय सिंगल चीज़ को समझ कर करने की कोशिश कर रखी है, कोई भी ऐसे ही आंसर नहीं लगाया, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखना। अब जब आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल की बात करते हैं, एग्जाम्पल नंबर जो हमारे पास सेवन आती है, उस एग्जाम्पल नंबर सेवन की भी हम बात कर लेते हैं डियर। इस एग्जाम्पल नंबर सेवन के अंदर आपको, ये तो हमारा एट है, हाँ जी, इसके अंदर बोल रखा है कि आप शो करो कि x congruent 29 है modulo 48 है, x congruent 72 है modulo 135 है, x congruent to 11 है modulo 50 की बात करें, ठीक है, पचास की। हैव नो सोल्यूशन, बोल रहा है कि इसके पास कोई सोल्यूशन नहीं है, मतलब ये तीन इक्वेशन का कोई सोल्यूशन नहीं है, आई मीन इनके पास कोई साइमल्टेनियस सोल्यूशन नहीं है। साइमल्टेनियस वर्ड हम यहाँ पर यूज करेंगे, साइमल्टेनियस सोल्यूशन नहीं है। तो how can we show this one, तो डियर सबसे पहले तो उसने सिंपल लिख रखा, ठीक है जी, आपके पास गिवन कॉन्ग्रुएंसीज आ जाती है, जी बात है, उसने इसके अंदर से कौन से को सॉल्व करना स्टार्ट कर रखा। अजी यदि हम खुद से करने की कोशिश करते तो हम कैसे कर लेते वो देखते हैं। मैं तो आपको आपके आ, पॉइंट ऑफ व्यू से करवाऊंगा, ऐसा नहीं कि ये और बुक के अंदर रखा, नहीं, आप एग्जाम में बैठे हो, मानकर चलते हैं कि हम एग्जाम में बैठे हैं तो हमारे पास तीन क्वेश्चन दे रखी है, वो बोला कि आप शो करो इनके पास सोल्यूशंस नहीं है। तो ये यहाँ पर 48 दे रखा है, इधर हमारा x कॉन्ग्रेंट टू 72 है और यहाँ पर modulo आपके पास 135 है और यहाँ पर आपका x कॉन्ग्रेंट टू 11 है, modulo आपका 50 है। यदि आ, सबसे पहले तो यार आपके जो है ना नंबर है ये को प्राइम नहीं है, सबसे पहले तो ये समझ लो कि ये नंबर आपके पास को प्राइम नहीं है, मतलब these are not relatively prime. एक आपका 48 दे रखा है, एक 50 दे रखा है और एक 5 है, तो इनके अंदर कहीं ना कहीं तो आपका जीसीडी कुछ ना कुछ तो आ रहा है, ठीक है, वो चीज़ आप ध्यान से समझना। तो ऐसे क्वेश्चन के अंदर फिर आपको वही कंसेप्ट जो रहेगा, I think जो इनके वाला ही है वही हम उठा सकते हैं। यदि आप उठाना चाहेंगे तो यहाँ पर पहला ही आपको दे रखा है कि x कॉन्ग्रेंट 29 है और modulo यहाँ पर 48 है, तो ये आपका पहला ही स्टेप हो जाता है। 29 आपका 48 से छोटा है, तो इसका मीनिंग हमारा 48 डिवाइड करेगा x माइनस ट्वेंटी नाइन को, इसका मीनिंग हमारा x माइनस ट्वेंटी नाइन forty eight का मल्टीपल होगा, सम k belongs to k आप इंटीजर कर सकते हो, और हमारे पास जो x रहेगा वो कॉन्ग्रेंट टू 29 आ जाएगा प्लस 48 k आ जाएगा, that is k belongs to integer. यदि आप इसको दूसरे वाले के अंदर लेकर जाते हो तो हमारे पास आना क्या चाहिए, which implies कि हमारा 29 है प्लस 48 के है, that is congruent to 72 आना चाहिए और modulo हमारे पास 135 के ऊपर होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आप देखो यदि आप इस 29 को दूसरी तरफ लेकर चलते हो तो 48 के आ रहा है आपके पास, कॉन्ग्रेंट 72 आ रहा है, माइनस के 29 है और modulo आपके पास 135 है, ठीक है। ये देखो 48 आपके पास के आ जाएंगे जहां पर कॉन्ग्रेंट दे रखा है आपके पास, ठीक है, और 42 के अंदर से आप निकालोगे 12 के साथ तो 3 आ जाएगा और 6 के अंदर से 2 निकालो तो 43 आ जाएगा और यहाँ पर modulo आपका 135 है। तो अब क्या इस इक्वेशन के पास फर्दर सोल्यूशन रहेगा, तो it depend upon the value कि जब मैं आपको सिखाता हूँ कि जब आपके पास ए एक्स कॉन्ग्रेंट बी होती है modulo आपके पास डियर एम, तो इसका सोल्यूशन तब एग्जिस्ट करता है जब इफ आपके पास जो GCD of a comma m होता है वो डिवाइड कर पाए बी। यदि हमारा GCD of a comma m का बी को डिवाइड करता है तब ही इसी के पास, तब ही इसके पास कोई सोल्यूशन होता है, अदरवाइज इसके पास सोल्यूशन नहीं होता। तो यहाँ पर आपको एक 48 दिख रहा है और यहाँ पर मेरे को जो दिख रहा है कि इसके पास इनका जीसीडी कुछ और आएगा, लेकिन वो जीसीडी इस 43 को डिवाइड नहीं कर पाएगा because 43 is a prime number. तो आप यहाँ पर इन दोनों का जीसीडी देखो कि आपके पास जीसीडी क्या आ जाएगा। यदि आप 48 एंड 135 की जीसीडी की बात करते हो तो यार इसका जीसीडी आप निकालना चाहते हो तो कैसे निकालोगे, तो मैं इनका जीसीडी निकाल देता हूँ आपको। हम डिवीजन एल्गोरिथम का यूज़ करेंगे। 135 को मैंने 48 से डिवाइड करने की कोशिश कर लेता हूँ, मैं 3 से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ तो मेरे पास आ जाएगा, यदि 3 से बड़ा आना चाहिए वैसे, और 20 तो 12 तो 44, ये बड़ा आ जाएगा काफ़ी, तो आपको 2 पर ही ट्राई करना पड़ेगा और 2 पर आपका आ जाएगा 96 आ जाएगा, माइनस करने पर आपका 15 के अंदर से 9 आ जाएगा और इधर आपके 12 के अंदर से तो 39 आ जाएगा। 39 को आप 48, 39 के साथ 48 को करेंगे तो 1 पर जाना पड़ेगा, 39 है और यहाँ से आपका 9 आ जाएगा और 75। यहाँ पर आप 9 के साथ ही 39 को डिवाइड करोगे तो आपको यहाँ पर 4 पर चलना पड़ेगा, 36 होता आपके पास, वहाँ से आपका 3 बचेगा और ये 3 आपके 9 को कंप्लीटली डिवाइड कर देगा, रिमाइंडर 0 देगा। तो इसका मीनिंग, तो देयरफॉर आपके पास जो d होता है that is the GCD of 48 comma 135 dear, वो आपके पास 3 आ रहा है। एंड हेयर आपका जो 3 है that does not divide 43, इस 43 को डिवाइड नहीं करता, तो देयरफॉर 48 के कॉन्ग्रुएंट 43 जो modulo आपके पास 135 है does not have any solution. इसके पास ऐसा कोई भी सोल्यूशन कभी भी आपको देखने को नहीं मिलेगा कि कोई ऐसी के की वैल्यू जिसको आप 48 के साथ मल्टीप्लाई करते हो और आफ्टर 135 से डिवाइड करने पर उसका रिमाइंडर 30, नहीं, ऐसा के कोई भी नहीं आपको मिलेगा। तो does not have any solution, does not have any solution, ठीक है, इसके पास कोई भी सोल्यूशन नहीं एग्जिस्ट करेगा, तो आप इस वे के अंदर नहीं करेंगे। तो जब इस इक्वेशन के साथ सोल्यूशन नहीं आ रहा, मतलब आपका प्रीवियस एंड सेकंड के अंदर कुछ कॉमन नहीं आ रहा, तो ऑल ओवर आपके पास कुछ भी कॉमन नहीं आएगा। तो ये हमारा अंदाज था जिसके अंदर हमने इसको कर रखा है। आप इसको आगे पीछे करके वीडियो को स्टॉप करके पॉज करके आगे देख सकते हो, ठीक है, कि इसके अंदर कौन कौन से स्टेप हमने फॉलो कर रखे हैं, इसके अंदर कौन कौन से स्टेप हमने फॉलो कर रखे हैं। You can, um, watch each and every one. I just want to give you an idea कि यार ऐसा नहीं होता कि आप number theory के क्वेश्चन को जो कॉन्ग्रेंसी के उनको आप रट्टा लगा लो कि कमल सर ने ऐसे करवा रखा था, आप 4-5 बार उसको लिख लो, नहीं। और ना ही हमने इसको आप बुक के अंदर से, आ, कॉपी करना होता है, ना ही इसको बुक के अंदर से कॉपी पेस्ट करना होता है। हमने खुद के कंसेप्ट लगाने होते हैं, बस आपकी डेफिनेशन के अंदर पावर हो, आपका कंसेप्ट क्लैरिटी 100% होना चाहिए, ठीक है। और आपको ये समझो कि जो आप लिख रहे हो वो आपका बिल्कुल सही है, विदाउट लॉजिक आप कुछ भी नहीं लिख रहे। यदि आप ऐसा करोगे तो घूम घुमा कर आपका रास्ता कोई भी हो, फाइनली आप अपनी मंजिल पर पहुंचेंगे, ठीक है, और उसको कोई भी नकार नहीं पाएगा, ये चीज़ आप समझ लेना, ठीक है। तो इसके साथ हमने अभी तक इतनी चीज़ करी है, अभी हमारे पास दो एग्जाम्पल और बचती हैं, तो I just try to give कि यार इसको आज हम कंप्लीट कर दें, ठीक है, आगे मूव कर लेते हैं। तो हमारा ये वाला क्वेश्चन भी डन हो जाता है, क्वेश्चन नंबर 7। तो देखो इनके पास भी ऐसा कुछ ना कुछ उन्होंने कर रखा है, कैसे करा है that does not matter, हमने कैसे करा that is again मैं आपको बता रहा हूँ कि आप उसी वे में करेंगे। ऐसा नहीं कि सर हमें बुक वाला आप करवाओ, नहीं यार ऐसा नहीं होता है, मैं फिर वो तो कॉपी पेस्ट हो जाएगा, वो तो आपको आपके क्लास टीचर भी करवाएंगे, लेकिन न्यू अप्रोच क्या है, एग्जाम के अंदर बैठकर कैसे आपने अपनी नॉलेज के साथ आगे करना होता है। Now the next one is again important, very very important. इसके अंदर डायरेक्ट आपको chinese remainder theorem को कॉपी पेस्ट करना होता है, ठीक है, कि आपको दे रखा है कि आप सॉल्व करो x congruent 5 modulo 11 है, आपको दे रखा है कि x congruent 5 modulo 11 है, x congruent 14 modulo 29 है, x congruent 15 modulo 31 है, बाय chinese remainder theorem के साथ सॉल्व करने को बोला रखा है कि आप इसको सॉल्व करिए भाई साहब कि बाय chinese remainder theorem. अब chinese remainder theorem के अंदर आपको सारे के सारे स्टेप आने चाहिए। अब मैं कुछ याद करवा देता हूँ आपके पास कि जो chinese remainder theorem आपके पास होती थी, साथ साथ में करते चलो, ठीक है।
सबसे पहले तो आप ये चीज़ें लिख लो कि हमें गिवन क्या क्या दे रखा है। सबसे पहले हम ये लिखेंगे हमें गिवन क्या है। दो गिवन कॉन्ग्रुएंस हमारे पास है, एक्स कॉन्ग्रुएंट 5 modulo 11 है, एक्स कॉन्ग्रुएंट 14 modulo 29, x congruent 15 modulo 31 है। क्या सर chinese remainder theorem के बिना नहीं कर सकते? डेफिनेटली कर सकते हैं, लेकिन यदि आपको chinese remainder theorem बोल दिया तो फिर आपको वैसा ही करने पर मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज मार्क्स आपके डिडक्ट हो सकते हैं। उस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे और उस चीज़ के आप खुद रिस्पॉन्सिबल होंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये समझ लेते हैं कि chinese remainder theorem के अंदर हमें ऐसा कुछ दे रखा था कि एक्स कॉन्ग्रुएंट ए वन था, आपको मैं साथ में ये चीज़ें दिखाता चाहूँगा, modulo एम वन था, x congruent according to that theorem आपके पास ये तीन स्टेटमेंट कुछ ऐसी आपके पास नजर आएगी आपको। एक्स कॉन्ग्रुएंट आपके पास ए थ्री रहेगा और modulo आपका एम थ्री रहेगा, तो ये तीन चीज़ें आपके पास रहेंगी। और उसके अंदर एक कंडीशन होती थी कि आपका एम वन, एम टू और एम थ्री आपके पास रिलेटिवली को प्राइम होने चाहिए। M one, M two, M three आपके पास रिलेटिवली को प्राइम होने चाहिए। यदि को प्राइम है तभी आप उसके साथ आगे मूव कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते, ठीक है। ये चीज़ हम यहाँ पर सीखेंगे। तो अब यहाँ पर देखिए, तो जीसीडी की जब हम बात करें हमारे पास आ, कि लाइक हमारे पास जीसीडी कितना आ रहा है, 11 29 आ रहा है हमारे पास, 29 31 आ रहा है हमारे पास, और इसका जो सभी का, because इसके अंदर 11 भी प्राइम है, 29 भी प्राइम है और 31 भी हमारे पास प्राइम है। यदि ये तीन नंबर हमारे पास प्राइम नंबर्स हैं तो डियर, और इन तीनों का जीसीडी हमारे पास क्या देखने को मिल रहा है, वन वन मिल रहा है, ठीक है। तो हम chinese remainder theorem के अकॉर्डिंग हमारे पास क्या होगा, इन तीनों इक्वेशन के पास एक यूनिक सोल्यूशन होगा और वो सोल्यूशन कहाँ पर एग्जिस्ट करेगा, इन तीनों की प्रोडक्ट के ऊपर करेगा। अब आप कर तो सकते हो वैसे भी, ठीक है, लेकिन chinese remainder theorem के जो स्टेप होते हैं उनको फॉलो करने की कोशिश कर लेते हैं। उनके अंदर आप सबसे पहले ये बताएंगे कि आपका जो एम वन है वो इलेवन है, एम टू आपके पास ट्वेंटी नाइन है और एम थ्री आपका थर्टी वन है। जिनको नहीं समझ लगा ये देख लो, ये modulo के अंदर आपके पास है, ये पहला एम वन है, दूसरा एम टू है, दूसरा एम थ्री है, और जो रिमाइंडर आ रहे हैं वो ए वन है, ए टू और ए थ्री है, और एक्स हमारा आगे दे रखा होता है, ठीक है। तो हमने ये M one, M two, M three divide कर, डिफाइन कर दिया, हमने A one, A two, A three define कर दिया। आफ्टर that आपके पास रहा एक नंबर होता था एम वन, एम टू और एम थ्री तीनों की प्रोडक्ट वाला, तो आप उसको कर सकते हो जहां पर M is equal to M one, M two, M three. फिर आपको याद होगा हमने कैपिटल एम वन डिफाइन, हमने ये दिखाया था कि हमारा जो एम है ना वो कैपिटल एम वन इंटू आपके पास स्मॉल एम वन होता है, मतलब स्मॉल एम वन ऐसा आपके पास चला जाता है। और यहाँ से हमारा जो कैपिटल एम वन आता था वो आपके पास small M into M one होता था। लाइक इन्होंने ये रखा कि आपका जो कैपिटल एम के आ रहा है वो स्मॉल एम ओवर एम के आ रहा है और के की वैल्यू वन टू थ्री फोर है। तो डियर आपने कैपिटल एम वन की वैल्यू निकाल लेनी, आपने कैपिटल एम टू की वैल्यू निकाल लेनी, आपने कैपिटल एम थ्री की वैल्यू भी निकाल लेनी, आपने ये वैल्यू जहां से निकाल कर रखनी है, ठीक है। तो ये वैल्यूज आप जहां से निकाल कर रखेंगे।
तो कैपिटल एम वन की वैल्यू आ गई, जो आपका तीनों का प्रोडक्ट था ना ऊपर, ये तीनों का प्रोडक्ट था, ये आपने तीनों का प्रोडक्ट कर लेना कि आपका जो एम वन आएगा वो इलेवन मल्टीप्लाई आपका ट्वेंटी नाइन मल्टीप्लाई आपका थर्टी वन आएगा जी वाला। जब आप कैपिटल एम वन कर रहे हो तो आप पहले वाले को इलेवन से डिवाइड कर दो तो आपका जो बचेगा दो नंबर के product like eight triple eight double nine आ गया। फिर आप कैपिटल एम टू को निकालेंगे तो तीनों के प्रोडक्ट को दूसरे वाले नंबर से डिवाइड कर देना, फिर ऐसे तीसरे वाले, तो आपका capital M one capital M two capital M three आ जाएगा। फिर याद करेगा माइंड के ऊपर कि आपने in the Chinese remainder theorem हमने एक चीज़ कंसीडर करी थी कि सी आर थ्योरम के अकॉर्डिंग हमने वहां पर ये लेट करा कि हमारा जो एम वन इंटू एक्स है वो हमारा कॉन्ग्रेंट क्या है वन है और modulo हमारे पास एम वन है। हमने कुछ ऐसी चीज़ें यहाँ पर रखी थी एम टू इंटू उसके साथ भी हमारा जो एक्स का कॉन्ग्रेंट वन आ जाएगा, modulo हमारा एम टू आ जाएगा। फिर हमने एम थ्री की बात करी थी कि एक्स कॉन्ग्रेंट हमारा वन रहेगा और modulo हमारे पास एम थ्री रहेगा। ये तीनों चीज़ें हमने यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देनी। Capital M one capital M two capital M three की वैल्यूज आ चुकी है मार्केट के अंदर, तो जहां से हमारे पास ये तीन इक्वेशन जहां पर बन जाएगी, इक्वेशन नंबर फोर फाइव एंड हमारे पास सिक्स बन जाएगी। तो डियर जहाँ से हमने क्या करना होता है, जहाँ से हमने वैल्यूज निकालनी होती है एक्स वन की, लाइक यहाँ पर कौन सा एक्स ऐसा होगा जो इसको सेटिस्फाई करेगा, यहाँ पर कौन सा एक्स होगा जो इसको सेटिस्फाई करेगा तो उसको एक्स वन बोल देंगे, दूसरे वाली को सेटिस्फाई करेगा एक्स टू बोल देंगे, तीसरे वाली को सेटिस्फाई करेगा एक्स थ्री बोल देंगे। तो डियर अब प्रॉब्लम आपके सामने जी आएगी कि how can you find कि यार इसका आंसर क्या आएगा, एट डबल नाइन आपका एक्स है और ये कॉन्ग्रेंट वन है और modulo आपके पास इलेवन है। अब इसका आप कैसे करोगे आंसर, ठीक है, that is a big issue in front of us. तो यदि मैं अपनी नॉलेज आपके लिए चेक करना चाहूँ और एक तो आपको बुक वालों ने दे रखा है वो चीज़ हमारे सामने, और दूसरा आपके कमल सर आपकी हेल्प करना चाहते हैं और कैसे करना चाहेंगे, जो कि अभी हमने क्वेश्चन यहाँ पर कर रखे बहुत सारे, अभी हमने बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पर कर रखे हैं। तो हम यहाँ पर एट ट्रिपल नाइन की बात करें हैं और ये एक्स है और कॉन्ग्रेंट वन है, modulo मेरे पास इलेवन है। तो मैं यदि अपनी ओर से कोशिश करता हूँ तो मैं आपको यार पहले तो ये देखूंगा कि एट डबल नाइन जो मेरे पास है, यदि मैं इसको इलेवन से डिवाइड कर लेता हूँ तो मेरा एट पर जाऊँगा मैं एटी एट पर, और यहाँ से वन और नाइन आ जाएगा, मेरे को वन मिलेगा, और यहाँ से इलेवन पर जाने पर मेरे को एट, लाइक मेरा एट रिमाइंडर बचता है। लाइक यहाँ पर ये हो सकता है कि एट है ना, तो ये कुछ हो सकता है लाइक ऐसा, हाँ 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 ठीक है। इसका मैंने ये जो नंबर पूरे का पूरा है ये आपका डिवाइड हो रहा है इलेवन के साथ, तो मैं इसको लिख लूँगा एट नाइन वन एक्स और प्लस मैं इसको लिख लूँगा एट एक्स और कॉन्ग्रेंट वन कर लेता हूँ, modulo मेरे पास इलेवन आ जाएंगे, ये होगा। अब ये पूरे का पूरा तो फिनिश हो जाएगा because eleven से डिवाइड करा, तो इसका मीनिंग मेरा एट एक्स कॉन्ग्रेंट वन आ जाएगा modulo इलेवन के ऊपर। अब मेरे को तो एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो ये अब एक्स मैं कैसे निकाल पाऊंगा वो चीज़ अगेन मैटर कर लेती है कि सर अब अब एक्स कैसे निकालोगे। कोई बात नहीं, अब घबराना नहीं है। जहाँ से फिर हम हमारा दूसरा लॉजिक लगा लेंगे जो हमने सीखा था, कमल सर ने सिखाया था कि हमारा इलेवन डिवाइड करना चाहिए एट एक्स माइनस वन को, और या यहाँ से इसका मीनिंग हाँ इसका मीनिंग हमारा जो एट एक्स माइनस वन है वो इलेवन का मल्टीपल होना चाहिए, तो आप यहाँ पर टी लगा लो और एट एक्स हमारे पास इलेवन टी प्लस वन होने चाहिए और एक्स हमारे पास eleven t plus one over आपका एट आना चाहिए। तो यहाँ पर आप प्लस वाली वैल्यू भी ले सकते हो और माइनस वाली वैल्यू भी ले सकते हो। तो टी की वैल्यू ऐसी सोचें कि आपका नंबर जो भी आएगा वो आपका वन ऐड करने पर लाइक एट से डिवाइड होना चाहिए, तो फिफ्टी सिक्स होता है। तो डियर यदि आप टी को ना फाइव पुट कर लेते हो तो आपका इलेवन फाइव का fifty five plus one fifty six बन जाएगा। जहाँ पर इलेवन फाइव प्लस वन आ जाएगा, ये नीचे एट है तो ये आपका फिफ्टी फाइव और फिफ्टी सिक्स ओवर एट, तो आपका एक तो सेवन आपको मिल जाएगी, ठीक है। सेवन माइनस के फोर प्लस सेवन, तो माइनस का फोर है प्लस सेवन करा तो माइनस का फोर प्लस सेवन, हाँ ठीक है। और क्या इससे छोटा वैल्यू नहीं पड़ा? हाँ, यदि आप फोर पुट करोगे तो आपका forty four plus one forty five आएगा, यदि थ्री पुट कर दो थर्टी फोर आएगा, टू पुट करोगे ट्वेंटी थ्री, तो नहीं, हाँ जी आपका सही है। तो डियर जहाँ से आपको मिल जाएगा कि x आपका कॉन्ग्रेंट टू सेवन आ जाएगा, modulo आपके पास इलेवन आ जाएगा, that is आपके पास जो एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी, जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपका जो एक्स वन जिसको वो लिखते हैं, तो आपका जो x one is equal to seven है वो इसको सेटिस्फाई करेगा यदि आपका जो फोर है, मतलब इट सेटिस्फाई दिस वन, ठीक है। तो एक्स वन की वैल्यू आ गई आपके पास, सही है, सही है, सही है, सही है। फिर आप दूसरे क्वेश्चन के पास जाएंगे। देखो बुक के अंदर ना, आ, मैं बोल रहा हूँ कि बुक के अंदर आपको अलग से कर रखा है, लेकिन वहाँ वो आपके माइंड में एकदम यदि नहीं आता तो sir can what can we do this, ठीक है। जो बुक के अंदर आपके क्लास टीचर भी आपको सिखाएंगे और आप खुद से भी कोशिश कर पाएंगे, और जो बुक के अंदर नहीं है वो चीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। थ्री फोर वन एक्स की बात करें और कॉन्ग्रेंट आर्म वन की बात करें, मॉड्यूल ऑफ ट्वेंटी नाइन की बात करें, तो थोड़ा तो आइडिया मेरे को इतना पता चले गया कि ट्वेंटी नाइन को टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो टू नाइन्टी होता है, जो कि इसके बहुत पास है। तो इसका मीनिंग यदि मैं ट्वेंटी नाइन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, मेरे को आइडिया कि जो ऊपर चला जाएगा उससे, है ना। तो नाइन टू का एटीन आ जाएगा, टू टू का फोर एंड फाइव आ जाएगा, और यदि मैं वन के साथ कर लेता हूँ तो नाइन आ जाएगा मेरे पास, टू आ जाएगा तो एट आ जाएगा, फोर आएगा तो थ्री फोर्टी एट बन रहा है, थ्री फोर्टी एट। तो मेरे को नहीं नीचे जाना पड़ेगा, ट्वेंटी नाइन को इलेवन के साथ कर लेते हैं तो नाइन आ जाएगा, टू आ जाएगा, और फिर से नाइन आ जाएगा, टू आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, इलेवन आएगा तो थ्री नाइनटीन। तो इसका मतलब यदि मैं इसके अंदर से ना थ्री नाइनटीन अलग कर दूँ, जो पूरे का पूरा ट्वेंटी नाइन से डिवाइड हो रहा है, और प्लस मेरे पास बचेगा क्या यार, थ्री फोर्टी वन के अंदर से आप थ्री नाइनटीन को माइनस कर लेंगे तो आपके पास इलेवन के अंदर से नाइन करेंगे तो टू आ जाएगा, थ्री के अंदर से वन निकालेंगे तो टू आ जाएगा, ट्वेंटी टू बचते हैं आपके पास, तो ट्वेंटी टू एक्स आपका कॉन्ग्रेंट वन और modulo आपके पास ट्वेंटी नाइन हो जाएगा पहला स्टेप। ये पूरे का पूरा आपका जीरो हो जाएगा तो ट्वेंटी टू एक्स आपका कॉन्ग्रेंट ईयर वन होगा, modulo आपके पास ट्वेंटी नाइन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये चीज़ आपके पास आ जाएगी। इसके आगे नेक्स्ट वाला जो काम है वो आप क्या खुद से कर पाएंगे, नहीं, मैं आपके पास साथी हूँ, अभी इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अब नेक्स्ट हम कौन सी एक्स की ऐसी वैल्यू जहां पर सोचे कि हमारे पास इसका आंसर आ जाए कि हम उस नंबर को ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करें और रिमाइंडर हमारे पास, it's okay, good luck.
अब यहाँ पर देखो कि हमारा जो 29 है वो डिवाइड करना चाहिए 22x minus one को, that is 22x minus one आपका 29r होना चाहिए और आपका 22 जो x है वो आपके पास 29r plus one होना चाहिए और x आपके पास 29r plus one over twenty two होना चाहिए। पहले हमने ये गेम कर ली, यहाँ पर r की डिफरेंट वैल्यूज आप सोच सकते हो कि यार ऊपर आपका 44 बढ़ना चाहिए। अब यहाँ से थोड़ा दिक्कत हो सकती है कि r की वैल्यू यदि आप 1 रखते हो तो काम नहीं बनेगा, आर की वैल्यू आप 2 रखते हो तो 58 प्लस 59 आ जाएगा, आर की वैल्यू आप 3 रखते हो तो आपके पास कुछ हो सकता है 3 रखने पर, आर की वैल्यू यदि मैं 3 रखता हूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा 27, और यहाँ पर ट्वेंटी सेवन तो 3 का एट, एटी एट, और यहाँ पर प्लस वन करेंगे तो ये आपका 88 आ जाएगा, 88 22 से आपका डिवाइड करके 4 आ जाएगा, तो ये वैल्यू सही है, तो एक्स की वैल्यू 4 यहाँ पर सेटिस्फाई करेगी, तो यू कैन सी दैट कि एक्स इक्वल टू 4 आपके पास आ जाएगा रिमाइंडर 29 के ऊपर। तो यार दैट इज आपका एक्स वन जो रहेगा वो आपका 4 आ चुका है, सॉरी एक्स टू आ, तो ये आपके पास 4 मिल जाएगा आपको, ठीक है। X two is equal to four आप लिख सकते हो कि इस सोल्यूशन रहेगा, इस solution of equation number 5 का, तो ये आपके पास एक्स टू की वैल्यू भी 4 आ जाएगी, एक्स टू की वैल्यू डियर 4 आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और ये आपकी बुक के साथ भी बिल्कुल डिटो मैच करी है, हमने भी कर रखा, आपके बुक वाले ने भी कर रखा, दोनों के दोनों आंसर साथ में चल रहे हैं, ठीक है, ये हो गया। तो देख लो साथ में हमने कैसे करा था धीरे धीरे हर एक स्टेप को। हाँ एक्चुअल के अंदर मैं आपको सिर्फ एक ही कंसेप्ट के ऊपर काम करवाना चाहता हूँ कि यार आपके अंदर बहुत सारे कंसेप्ट ना आ जाए, मिक्स ना हो जाओ, आप कंफ्यूज ना हो जाओ, just work with just one issue, ठीक है, एक ही साथ हम काम करेंगे। तो उसी एक के साथ आगे बढ़ते हैं, उसी एक के साथ हम आगे बढ़ते हैं। तो हमारा जो थर्ड वाला पार्ट था, मतलब लाइक आपकी इक्वेशन नंबर 6 थी, वो हमारे पास क्या थी, इक्वेशन नंबर 6 आपके पास थी कि आपका जो एक्स है लाइक uh, आपका थ्री वन नाइन एक्स था और ये कॉन्ग्रेंट आपके पास दे रखा था 1 modulo थर्टी वन के अंदर। तो 31 का तो बहुत सिंपल है, आपका 310 यहाँ पर रख लो, तीन सौ दस एक्स और प्लस नाइन एक्स अलग कर दो जो आपका, और ये कॉन्ग्रेंट आपका 1 रहेगा modulo थर्टी वन के ऊपर। अब 31 इसको तो उड़ा देगा पूरे का पूरा, तो आपको नाइन एक्स कॉन्ग्रेंट 1 मिलेगा modulo थर्टी वन के अंदर। तो इसको आप कितना करेंगे, एक्स यहाँ से कितना निकाल पाएंगे, तो ये आपको कैसे पता चलेगा कि हमारा 31 डिवाइड करेगा नाइन एक्स माइनस वन को, और नाइन एक्स माइनस वन हमारा 31, आप यहाँ पर टी रख लो कोई फर्क नहीं पड़ता, और नाइन एक्स आपका thirty one T plus one आ जाएगा, और एक्स आपके पास जो आना चाहिए वो thirty one T plus one over आपका 9 आना चाहिए। तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। टी को जीरो रखते तो बात नहीं बनेगी, माइनस भी ले सकते, लेकिन मेरी अप्रोच पॉजिटिव नंबर लेने की होती है ऑलवेज कि आप यार पॉजिटिव के साथ करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
टी को आप टू रखते हो तो आपका सिक्सटी टू आ जाएगा, सिक्सटी थ्री। हाँ जी हो सकता है कि टी को यदि आप टू रखते हो तो आपका thirty one multiply two plus one कितना बनता है जी, आपका टू आ गया, सिक्स आ गया, प्लस वन जी आपका सिक्सटी थ्री वन तो नाइन, नाइन सेवन का सिक्सटी थ्री, तो एक्स की वैल्यू आपको सेवन मिल जाएगी। तो यहाँ से आपका हो गया कि x is congruent to seven modulo आपके पास थर्टी वन आ गया, और we can see that that is हमारा एक्स थ्री जो इज इक्वल टू सेवन होगा इज सोल्यूशन ऑफ आपका सिक्स हो जाएगा। तो डियर मैंने आपके पास एक्स वन आपको मैंने दिखाया था, जो हमारे केस में एक्स वन था और बुक वालों का आई थिंक कुछ और था, हमारा एक्स वन सेवन था। एक्स वन मैंने सेवन निकाला, एक्स टू मैंने आपके लिए फोर निकाला और एक्स थ्री मैंने आपके लिए फिर से सेवन निकाला, जो तीन आंसर मैं यहाँ पर निकाले हैं। तो chinese जो remainder theorem होती है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा कि फाइनल आंसर आप कैसे देते हो। देखो इन्होंने यहाँ पर डिवीजन एल्गोरिथम लगा रखा है, दैट डज नॉट मीन इनका आंसर ये जो आ रहा है ना, इनका ये जो आंसर आ रहा है यहाँ से, ये आंसर इनका एक्चुअल के अंदर एक्स वन कॉन्ग्रेंट माइनस का फोर modulo सेवन इलेवन है, तो ये आंसर हमारे वाले आंसर के इक्वल ही है। माइनस फोर के अंदर आप प्लस इलेवन करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा आंसर को, ठीक है, कॉन्ग्रेंसी क्लास सेम रहेगी, तो ये भी इनका भी वो हमारा सेवन ही आ रहा है। तो that does not worry about कि सर आपने ये अलग कर दिया उन्होंने अलग कर दिया, नहीं नहीं। मुद्दे की बात क्या है, इसके बाद क्या करना होता है, तो इसके बाद वाला जो काम होता है डियर वो ये होता है कि by C R theorem, Chinese remainder theorem of congruence, जो गिवन इक्वेशन का सोल्यूशन होता है एक्स, वो ऐसा होता है कि x equal to A one M one X one plus A two M two X two A three M two X three. तो आपने इस नंबर को निकालना होता है और किसके ऊपर निकालना होता है, modulo के ऊपर, एट ट्रिपल नाइन। तो ये आप आंसर देंगे। तो देयरफॉर जो आपका फाइनल आंसर रहेगा डियर वो आपका आता है A one capital M one X one होता है, A two capital M two X two होता है। लाइक आपका जहाँ पर तो आप एक्स रखोगे ना कि this congruent to this one और plus A three M three और एक्स थ्री, और ये आपका modulo किसके ऊपर होता है, M one M two and M three के ऊपर होता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर करोगे, ठीक है डियर। तो ये चीज़ मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ, इतना काम प्लीज़ आप लोग खुद से कर लेना। यहाँ पर इन्होंने माइनस के फोर के वहाँ पर आप सेवन कर लेना, आपका आंसर कुछ और आ जाएगा और फिर उसको पूरे को सॉल्व करके आपका आंसर उतना ही आएगा। यदि आपका दिल करा कि सर इसको कंप्लीट अभी कराओ तो हम हम अभी कर लेते हैं कि हमारा जो एक्स रहेगा वो कॉन्ग्रेंट टू। अब यहाँ पर वैल्यूज आपको दिखानी पड़ेगी, मेरे को हेल्प करनी पड़ेगी। देखो ए वन की वैल्यू आपके पास फाइव था, कैपिटल एम वन की वैल्यू आपके पास एट ट्रिपल नाइन था और एक्स वन की वैल्यू हमने सेवन निकाली थी, प्लस ए टू की वैल्यू आपके पास फोर्टीन थी और एम टू की वैल्यू थ्री फोर वन थी और फिर हमने वैल्यू निकाली थी प्लस के फोर एंड आफ्टर दैट हमारे पास ए थ्री की वैल्यू फिफ्टीन है और नंबर हमारा capital M three three one nine था और लास्ट हमने फिर से सेवन निकाली और जहाँ पर modulo हमने तीनों का प्रोडक्ट करना होता है eleven twenty nine into thirty one के ऊपर काम करना होता है, ये चीज़ है। अब इसकी कैलकुलेशन आप खुद से करना, तो मैं थोड़ा आपके लिए हेल्प कर देता हूँ कैलकुलेटर के साथ कि इसका क्या आंसर आना चाहिए।
Five multiply eight double nine multiply seven जो आपके पास दे रखा है, ये आपका आता है थ्री वन फोर सिक्स फाइव आता है और प्लस करने पर हमारे पास जो फोर्टीन है मल्टीप्लाई आपका थ्री फोर वन है और मल्टीप्लाई आपका फोर आ रहा है, इसका आता आपके पास आंसर नाइनटीन जीरो नाइन सिक्स आ रहा है। और आफ्टर that ये थोड़ा मेथड है ना डिफ, डिफ़िकल्ट कर रहा है क्वेश्चन को, इंस्टेड की जो हमने पहले करे थे उससे ज़्यादा थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा। कैलकुलेशन वर्क ज़्यादा इसके अंदर हो जाता है। और मोडुलो के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है, eleven multiply twenty nine multiply thirty one, तो मोडुलो के अंदर आपको मिल रहा है नाइन एट एट नाइन मिल रहा है। बाहर वालों को यदि हम ऐड करते तो थ्री वन फोर सिक्स फाइव है आपके पास, plus one nine zero nine six है और प्लस आपका डबल थ्री है, फोर नाइन फाइव है। अरे वाह, तो ये आपके पास एक्स आ रहा कॉन्ग्रेंट एट फोर आपको मिल रहा है, जीरो फाइव सिक्स मिल रहा है और मोडुलो आपके पास नाइन एट एट नाइन है। अब यहाँ पर थोड़ा आइडिया देता हूँ, ये आपका नियर अबाउट आपका नंबर जो है ना वो आपका ये है नाइन थाउजेंड या टेन थाउजेंड रखो। टेन थाउजेंड को एट से मल्टीप्लाई करने के तो यहाँ पर एट्टी थाउजेंड के आसपास चले जाएंगे। तो आप इस नंबर को आ, आ, ये आपका टेन थाउजेंड है तो एट के साथ करना, तो इसको आप ना एक बार नाइन के साथ मल्टीप्लाई करके देखो कितना आ रहा है हमारे पास। नाइन एट एट नाइन के साथ मल्टीप्लाई करके देखो हमारे पास ये नंबर बनना काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। यदि आप एट के साथ कर लेना तो एट के साथ माना जाए काफ़ी हद तक सही रहेगा। तो यदि आप इसको एट से मल्टीप्लाई कर लेते हो तो डियर आपके पास seven nine one one two आ जाएंगे। तो इसका मीनिंग क्या रहेगा, यदि जी आ जाएंगे तो आप इस नंबर को लिख पाएंगे यहाँ पर, इसके दो पार्ट कर लो, मतलब इसको यदि आप डिवाइड करोगे इस नंबर के साथ तो लाइक आपका आ जाएगा रिमाइंडर। तो लेफ्ट कितना हो जाएगा, माइनस आपका यहाँ पर है एट एट फोर है, जीरो फाइव सिक्स है, तो डियर आपके पास बचेगा फोर नाइन फोर फोर और modulo nine eight eight nine के ऊपर। मैंने क्या करा, मैंने यहाँ पर eight four six zero five six को डिवाइड करा नाइन एट एट नाइन के साथ, तो हम यहाँ पर एट पर चले गए, तो यहाँ पर हमारा सेवन नाइन वन वन टू आया था, हमने माइनस करा तो हमारे पास यहाँ पर फोर नाइन ट्रिपल फोर आ जाएगा, डबल फोर कुछ ऐसा रिमाइंडर। अब ये नंबर आपका इससे छोटा है तो इसका मीनिंग यही आपके पास आंसर आएगा। चेक कर लो, हम मैंने आपके सामने करा, इसको स्टॉप कर लो, पॉज कर लो, लिख लो। और जो बुक वालों का आंसर आया देख लो, डिट्टो कॉपी है ना, तो एक इंच इधर ना ही एक इंच इधर, ठीक है। तो इसका मीनिंग जो भी चीज़ मैं आपको करवा रहा हूँ वो हंड्रेड प्रतिशत श्योर है, प्रोबेबिलिटी उसके पास है, ठीक है, कोई भी उसके अंदर किंतु परंतु नहीं है, सब कुछ हम सही करने की कोशिश करें और हो रहा है कोशिश, ठीक ठीक है। तो ये होती है number theory की पावर, कुछ क्लाइमिंग नहीं करनी, सब कुछ सही सही में हो जाएगा। इसी एक्सरसाइज की नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ चलते हैं, example number nine, that is again little bit important है। अब इसके अंदर देखो आपको क्या दे रखा है, इसके अंदर आपको दे रखा है कि आप लेट करो कि आपके पास एफ एक्स एक पॉलिनोमियल है जो कि x square plus x plus seven है। Find all roots of the congruence f x congruent zero modulo fifteen. इसके सारे के सारे रूट्स आपने निकालने हैं कॉन्ग्रेंट जीरो के ऊपर। आप कैसे करते हो ये ध्यान से देखना।
इसके आप रूट्स निकालने की कोशिश करोगे कि यार कौन सी ऐसी वैल्यू है, like we want to find that value of x that is a, जिसको अंदर पुट करने पर उसका रिमाइंडर जीरो आ जाएगा modulo 15 के ऊपर। हमने ऐसा आंसर निकालना है। वो आंसर आप कहाँ से लेकर आओगे? सबसे पहले तो आपको एफ एक्स दे रखा है, ठीक है, और एन ये हमें दे रखा है एफ एक्स कॉन्ग्रुएंट जीरो, तो यहाँ पर आप एफ एक्स की वैल्यू पुट कर देना कि हमारे पास एक्स स्क्वायर आ गया, प्लस का एक्स आ गया, प्लस का सेवन आ गया, और ये कॉन्ग्रुएंट जीरो आपके पास modulo 15 के ऊपर बात करें। अब इसके बाद इन्होंने 4 से मल्टीप्लाई कर रखा है, लेकिन क्यों करना उसका कॉस्ट आंसर मेरे को भी नहीं अभी पता क्यों करना है, लेकिन मेरा हमारा खुद का माइंड क्या कहेगा कि how can we solve this one. आप इसको खुद से सॉल्व करना चाहेंगे तो कौन सा मेथड, कौन सी अप्रोच हमारे माइंड के अंदर सबसे पहले आएगी, that is the main reason. तो क्या आप इसको, इन्होंने जैसे ना कंप्लीटिंग होल स्क्वायर करके उसकी कुछ वैल्यूज निकालने की कोशिश कर रखी है कि उसको कुछ नंबर पुट कर रखा है, तो कंप्लीटिंग होल स्क्वायर यदि आप करना चाहते हो तो हाँ उससे आप फ्रैक्शन के साथ तो बच जाओगे, है ना, फ्रैक्शन के साथ बच जाएंगे। तो देखो एक कंप्लीटिंग होल स्क्वायर का कंसेप्ट होता है। कंप्लीटिंग होल स्क्वायर क्या कहती है कि लाइक ये आपका एक्स स्क्वायर है, इसका कोएफिशिएंट 1 है, ठीक है, ये आपका एक्स है, फिर यहाँ पर जो भी आपको एक्स दिख रही है इसका कोएफिशिएंट 1 आ रहा है, उसका हाफ कर दो, 2 आ गया। मतलब मैं चीज़ समझाता हूँ, completing whole square 10th class के अंदर था, कहीं पर भी आप नेट पर सर्च कर लेना कंप्लीटिंग होल स्क्वायर मेथड, तो वहां पर कंप्लीट होल स्क्वायर कैसे करते हो। आपका जो एक्स स्क्वायर का ऑप्शन 1 होना चाहिए, हमारे पास 1 है, जहां पर एक्स का ऑप्शन क्या था, 1 था, तो जो एक्स का कोएफिशिएंट आता उसका अपने हाफ करना होता, 1 का हाफ वन बाई टू होता, उसके स्क्वायर को ऐड कर लेना, उसी के स्क्वायर स्क्वायर को माइनस कर लेना, प्लस सेवन पहले था तो कॉन्ग्रुएंट जीरो रहेगा modulo 15। अभी तक हमारा पूरे क्वेश्चन को कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है, ठीक है। अब यदि आप ध्यान से देखेंगे, अब इतना करने के बाद आप क्या कर सकते हो यहाँ पर कि लाइक ये आपके पास कैसा बन गया, आप 4 से मल्टीप्लाई करना चाहते हो दोनों तरफ करेंगे तो यहाँ पर आपका जो बन जाएगा डियर लाइक this one, कैसे मैं आपको समझाऊं, <laughs> ये आपके पास ना ये 3 नंबर को आप एक साथ करोगे तो आपका पहले नंबर x हो गया, दूसरा आपका जहाँ से ये वन बाय टू आ गया इसका होल स्क्वायर बन जाता है पहले 3 टर्म्स मिलकर। यदि डियर आप इसके होल स्क्वायर को खोलेंगे तो आपके पास x का स्क्वायर आएगा, वन बाय टू का स्क्वायर आएगा, प्लस टू ए बी, मतलब जहाँ पर टू ए बी, तो वो आपका कट करने के बाद आपका खाली x बचेगा, वो भी हमारा सेंटर में है, तो ये 3 तो हो जाएंगे, ठीक है। जो यहाँ पर बचेगा वो आपका minus one by four plus seven, ये कॉन्ग्रुएंट आपका जीरो modulo आपके पास 15 ही रहेगा, ये आपके पास आ गया। अब यहाँ से ध्यान से समझना, ये आपके पास x plus one by two का होल स्क्वायर है ना, और यहाँ पर यदि आप एलसीएम लेते हो तो इधर आपका डियर जाकर सेवन को ट्वेंटी, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका 28 आ जाएगा, 28 के अंदर से 1 निकालेंगे तो 27, तो 27 ओवर 4 आपका कॉन्ग्रुएंट जीरो modulo 15 मिल रहा है, ठीक है। और चीज़ समझा देता हूँ एक बार, मैं आपको ये समझाऊंगा कि 4 से मल्टीप्लाई क्यों करना।
यहाँ पर आप टू का एल्सियम लेंगे तो डियर ये आपके पास टू एक्स प्लस वन और पूरी टू का स्क्वायर होकर नीचे फोर आपको शो हो जाएगा। यहाँ पर भी आपको twenty seven over four show हो जाएगा और ये कॉन्ग्रेंट जीरो आपके पास modulo आपका फिफ्टीन है। और यहाँ से जो फोर आपका कॉमन आ रहा है तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो टू एक्स प्लस वन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी सेवन, नीचे से जो भी आपका फोर कॉमन आ रहा है उसको जीरो के साथ मल्टीप्लाई कर दो दूसरी तरफ तो आपको जीरो modulo आ जाएगा। तो ये वाला आंसर। अरे वाह, मैंने फोर से मल्टीप्लाई करा ही नहीं, आपको कंप्लीटिंग होल स्क्वायर करते चले जाना, स्टेप बाय स्टेप चले जाना। जहाँ पर आपका ऊपर न्यूमिनेटर है नीचे आपका फोर है, तो फोर आप जीरो की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो खत्म हो जाएगा, तो आपका क्वेश्चन जहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद मैं आपको आपकी बुक के अंदर लेकर चलता हूँ कि हमारे पास टू एक्स प्लस वन की whole square plus twenty seven congruent zero modulo fifteen बन चुका है, ठीक है, हंड्रेड प्रतिशत यहाँ तक। अब वापस आ जाओ, अब उनका भी देख लो साथ में कैसा आएगा आंसर। तो यहाँ तक तो उन्होंने भी कर रखा और हमारा भी इतना क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। अब इसके बाद इस 27 को जैसे आप दूसरी तरफ लेकर जाएंगे तो ये हमारा माइनस का 27 हो जाएगा, ठीक है, लाइक दिस वन मैं आपको यहाँ पर करवाऊंगा। लुक here कि आपके पास टू एक्स है प्लस का वन है होल स्क्वायर है प्लस ट्वेंटी सेवन है कॉन्ग्रेंट जीरो है और modulo हमारे पास कितना है फिफ्टीन है, ये है। यहाँ पर हमारे पास डियर क्या आ जाएगा कि आपका टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है और ये कॉन्ग्रेंट माइनस के ट्वेंटी सेवन आ जाएंगे और ये modulo आपका फिफ्टीन है। लेकिन हमें नेगेटिव आंसर तो चाहिए नहीं, और वैसे भी किसी स्क्वायर का है ना कॉन्ग्रेंसी क्लास नेगेटिव में देने से बेटर है कि आप यहाँ पर इसको ना आप फिफ्टीन का मल्टीपल कर लो, फिफ्टीन का फिफ्टीन, फिफ्टी टू का थर्टी, थर्टी प्लस है और इससे थोड़ा सा बड़ा है वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो डियर ये आपके पास टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर आ जाएगा और ये कॉन्ग्रेंट आपको यहाँ पर थ्री मिलेगा और modulo फिफ्टीन के ऊपर मिलेगा। यहाँ पर क्या रखा रखा ना, ये आप किसी नंबर का स्क्वायर है तो इसको ना वाई पुट कर लिया फोर्थ सम टाइम की पुट करा कि जो हमारे पास क्या है टू एक्स प्लस वन है वो इज इक्वल टू वाई है, तो आपका पूरे का पूरा क्वेश्चन ऐसा हो गया कि वाई स्क्वायर कॉन्ग्रेंट थ्री है और modulo जो फिफ्टीन है उसको भी इन्होंने थ्री मल्टीप्लाई फाइव कर रखा है ऐसा, ठीक है जी कर लिया। अब ये दोनों के दोनों नंबर जो आपके पास थ्री कमा फाइव का जिसटी वन है, तो यार इसका मीनिंग इसके पास सोल्यूशन होगा, मतलब this equation have solution if आपके पास वाई स्क्वायर कॉन्ग्रेंट थ्री इसका सोल्यूशन हो modulo थ्री के ऊपर, और एंड आपके पास ये दूसरी वाली इक्वेशन है वाई कॉन्ग्रेंट थ्री और modulo आपका फाइव के ऊपर, लाइक like इसके पास सोल्यूशन होगा हैज सोल्यूशन, यहाँ पर मैंने इफ लगा दिया ऊपर, ठीक है जी होना चाहिए। ये जहाँ पर थ्री है और ये भी थ्री है तो थ्री से थ्री डिवाइड कर लो, that is y square congruent zero और modulo आपका थ्री होना चाहिए, एंड और द सेम आपका वाई स्क्वायर कॉन्ग्रेंट थ्री होना चाहिए, modulo आपके पास वाई होना चाहिए, तो ये आपके पास आ जाएगा यहाँ पर। तो डियर अब यहाँ से देखो वाई स्क्वायर है आपके पास, ठीक है। अब ऐसा कोई नंबर देखो उसका स्क्वायर करने पर वो थ्री से डिवाइड होना चाहिए पूरा पूरा नंबर।
अब आप यदि पॉजिटिव नंबर की बात कर रहे हो, आपके पास y है कि x के अंदर आपका टू एक्स प्लस वन है, ठीक है। तो आप y को यदि जीरो लेते हो तो x की value minus one by two आ जाएगी, दैट इज नॉट पॉसिबल कि यार आप इंटीजर के साथ काम कर रहे हो तो जीरो को तो आप भूल ही जाओ कि आप जी लेंगे, ठीक है। अब इतना मैंने आपको करवा दिया, वापस से बुक के पास चलते हैं। इफ यहाँ पर y square congruent zero modulo three and y square three are solvable, बोला कि यदि ये दो इक्वेशन सॉल्वेबल रहेंगे तभी आपका ऊपर सोल्यूशन आएगा, बोथ हैव नो सोल्यूशन, लेकिन दोनों के पास सोल्यूशन नहीं होगा। इन दोनों के पास सोल्यूशन क्यों नहीं होगा, आप बताओ कोई नंबर, ठीक है, कि आप कोई ऐसा नंबर बताओ, मैं आपको दिखाता हूँ। अब जहाँ से सोल्यूशन मैं निकालने की कोशिश करता हूँ कि सर सोल्यूशन नहीं है, वो पता कैसे चलेगा, आप बताओ कोई शॉर्टकट। और वो चीज़ मैं आपको करवाने के लिए ये सोच लेता हूँ कि यदि आप अकॉर्डिंग टू आप मेरे अकॉर्डिंग देखेंगे तो लाइक दिस वन होना चाहिए कि यहाँ पर थ्री आपका डिवाइड करना चाहिए वाई स्क्वायर को, दैट इज वाई स्क्वायर आपका मल्टीपल ऑफ थ्री होना चाहिए, that is three into some t कह सकते हो, और वाई आपके पास रूट थ्री टी होना चाहिए, लाइक दिस वन। और रूट थ्री आप कैसे ले सकते हो ना, रूट थ्री आपका आना चाहिए, दैट इज, तो यहाँ पर आप नंबर की बात, जितने भी आप राजे सोल्यूशन फाइंड करते हैं आप इंटीजर्स के ऊपर बात करते हैं, इंटीजर्स के ऊपर। अब रूट थ्री वाला it is not an integer, तो इसका सोल्यूशन भी नहीं आएगा और यहाँ पर इसका सोल्यूशन भी आपको नहीं मिलेगा। तो both equation don't have any solution, तो आप यहाँ पर लिख सकते हो कि बोथ हैव नो सोल्यूशन, तो इसका मीनिंग गिवन इक्वेशन के पास सोल्यूशन नहीं है। तो ये एक मेथड है, इसके सामने कर दिया, इसके साथ आपकी सारी की सारी एग्जाम्पल्स कंप्लीट हो जाएगी आराम से। फिर आफ्टर दैट आपको जो एक्सरसाइज है ना, ये सारे के सारे सम आपके सेम है, तो आप ये जो रिमाइंडर वाला ना, ये वाले रिमाइंडर वाले प्लीज इनकी प्रैक्टिस करके जाना, जो आज हमने सम करे थे खुद से प्रैक्टिस कर लेना। ऊपर वाले भी मैंने आपको करवा रखी है ऑलरेडी सारी की सारी प्रॉब्लम्स, और यहाँ पर ये जो लास्ट वाला है ऐसा क्वेश्चन इन्होंने कैसे डज नॉट हैव सोल्यूशन, वो भी मैंने आपको करवाया कि इसके बाद सोल्यूशन नहीं होगा। फिर ये दो दो वाले वो भी हमने एक एग्जाम्पल कर रखी है chinese रिमाइंडर की तरह से सॉल्व करना, और वो भी हमने एक क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व कर रखा है। तो please do practice, make notes and try to revise the full syllabus, ठीक है। तो इसी के साथ हमारी ये जो एक्सरसाइज है वो फाइनली आज चैप्टर नंबर सिक्स हमारा फिनिश हो जाता है। नेक्स्ट चैप्टर के अंदर हमें आज चैप्टर नंबर सेवन फॉर्मेट्स और फॉर्मेट थ्योरम के साथ उसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Wait and watch for that chapter, तब तक मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, ठीक है। So thank you, God bless all, take care, bye bye everyone, ठीक है।